लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें हborếu श्राइब करेंड। मामा, लो मा, तो रच नाम रुद पीलो तुम बिल्कुल ठीक हो जागी मा, पता नहीं, पारवती, अबे तक क्यों नहीं आई, कमला, कमला, जैसे तुम्हार अतार मिला, मैं पहले बस से दोड़ी दोड़ी चलियाई, अब कैसी दभीयत है तुम्हारी, भगवान के घर से बुलावा आ गया, पारवती, अब में नहीं बचूंगे, ऐसी अशुब बाते मत करो, कमला, तुही तो मेरी बच्पन की सकी सहली है, पारवती, तभी तो आखरी समय में भी तुम मेरे पास है, इसिवा मेरा इस दुडिया में कोई नहीं है, हाँ, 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 मैं अपनी आत्मा तुजे सौफ रही हूँ, इस अपने च अना अत्मसों ने देना बैठ, कैसे बाते करती हो, कमला, हिम्मत से काम नो, हाँ, मा उसे ठीक क्या रही है, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी, हाँ, इस तेरी मा सी नहीं, मा है बेटे, अब, इनका सुख दुख, तेरा सुख दुख है, जीवन में, जीवन में इंसे, कभी देलका जुख दोना TRUGS आहाँ, कमला, कमला, मा 주고 उला उल्कारbor पल्या, कमला, मा उल्कार गुख, और गुख, अल्कार MIKE ांज़ गान, कमलाई, ख्वान mająत्य, कमला, मार् 짧के हो गुख, गल्ख वडै मार्या, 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 मार्य वार्फ, प वेरे देकता आवे अब ही बताते हैं कितना पैसा हुआ दो रुपिया माजी ये लो आओ बिलू मा तुम ने इतने जिन क्यों लगा दिया आने के लिए बहुत ज़रूरी काम था बेटे मा मुझे तुम्हाई रोज जाता थी ती अच्छा हाँ मा देयू मैया की कुसम आप तो हम आगये हैं ना अच्छा ये बता तुम लोगों ने लड़ाई चगडा तो नहीं किया ने मा मा हम तो ब्यार से रहते थे मा मा ये कौन है ये वो काम वाली कमला मौसी याद है हाँ हाँ उनके बेटे हैं बिल्लू भाईया हैं तुम्हारे अच्छा अच्छा पिष्ली बाद जब ये आये थे तब इतने से थे हैं ना मा चुम दादी कहीं कि अच्छा बच्चों ये हैं तुम्हारे बड़े भाईया बिल्लू और बिल्लू ये हैं तुम्हारा छोटा भाई रवी ये हैं तुम्हारी छोटी बहन जोती और ये हैं हमारी बड़ी बहन पिंकी दिदी अच्छा और बिल्लू ये है आशा गंचाम बाबू की बेटी हमारी जोती की पक्की सहेली अच्छा जोती तुम लोग अभी तक खेल रहे हों रात के लिए कुछ खाना बनाया क्या खाना बनाती मा क्यों घर में थोड़ा सा आठा था बस उसी की रोटी बना ली बाबू जी से पैसे मंगे उन्हें नहीं नहीं दिये हाँ उन्हें क्या पड़ी है मेरे बच्चे जीए या मरे उनका पेट्टु शराब से ही भरना चाहिए अरे वो भाई देवा बोलो चैचे अवा लेया लाल परी का आहां लाता हूं अरे जल्दी लेया भागने ना पाई साल देखो भी यह देखो बहुरह साला कलवा हराम जआ अन्हें करके आज जमने में नहीं बाई दिया तो अमरा नाम भी ठंठंधती वारी नहीं साला दो कवड़ी का कुटता हमता आज ना अने खड़ा होता है तो आइं काए रहे ठंठंती वारी घसिता बहुत कम है और मारता बहुत जाता है क्या मतलब मतलब ही कि कल जब हम उस बढ़व पन्ना लाल की लोगाई को थाई के ले गए थे तो तो तोरा पेट काहें फट रहा था तोरी छाती में काहें आग लग रही थे मेरा गला थोड़ थन्थन अहीं से ले बिटवा है छोड़ दिया तुरा घला अब बोल तु थानेदार के बस कहाए गया थरे तेरी काली कर्टूतों की शिकायत करने अगर मैं उस भले अदमी के साथ थानेदार के पास ना जाता तो क्या चुंगी के जमादार के पास जाता चाधरी बनता है बनी के अमरा रो सषी चमेली तुरी काल आगा थी तुरी लोगाई तुरी बहिना तुरी अम्मा बल भल बल जोटी के थंठन जोट कई बिना वज़य कंजूर को सताता है क्यों खामखा हमारा मूर खराप करने चलायता हैं तू क्यों रंग में भंग डालता है तू यहां मत भोले शंकर तू भी मत भोल ठंठं यह हराम की कबाई और गुन्डागर्दी से आदमी की जिंदगी नहीं गुजरता दोरी तू कि वर झाहननुका कि अचल आदेख़ प्राज़ है फ़े मान भी मोई नहीं मत प्राज़ कि बादेख़ मत बड़ी मत भोले iniciर युब परत शंकर कि वब्सके जिंदा म 170ी कि कम परेख़ बाल बाल ठंठन अगर कोई शरीफ तेरी बदमाशी को चुप चाप सह लेता है तो इसका मतलब यह नहीं कि तेरी गुंडा गर्दी का जवाब कोई नहीं दे सकता साले संकर्म आज का ये खुला डिरामा तेरे को बहुत महेंगा पड़ेगा काहे के ठंठंठंग तीवारी कौनों के साथ अपना इसा बौकी नहीं रखता है उसके पेटुआ में हाथ डालके अतरी खीच के निकाल लेता है और नहीं निकाला तो अपने बाप की अवलाद नही आज बैटे ऊंपस्टांख करें दये खाला इसकोर दाख्यूम आ बढ़े absurd मोठी तो क्मा इनन फॉड़ेन के बाटेव मुदा हुआ यह दुरूर आ ह्युरूं तो हम एक काम करते हैं, सुल्तान भाई की साइकल की दुकान पर बिल्लू को अपने साथ काम पर रख लेते हैं, हर एक खमाल करती हो, मेहनत करने में बुराई क्या है? हाँ मा, बापु ठीक ही तो कह रहे हैं, हम घर में बैठके भी क्या करेंगे? हाँ हाँ, शावाज! बापु, एक बात कहो, नारास तो नहीं होंगे ना? और नारास क्योंगे? बोलो! अम्मा, बता दू, बता दे! बापु, दिन के उजल में आप सबसे अच्छे बापु! वो तो है ही? लेकिन रात को जब आप लोटते हो ना, तब सब बच्चे डर जाते हैं, मगर हम नहीं डरते हैं! क्या कहा? नहीं, ऐसी बात नहीं है, हम भी डरते हैं! बापु, अम्मा बता रहे थी आज आपका जनम दिन है! अच्छा? बापु, इसलिए आज से आप शराब पीना छोड़ दो ना? हाँ हाँ बापु, जी बिलू वही है, ठीक केते हैं, आज से आप पीना छोड़ दो! कैसे बाप है आप? हाँ क्यों नहीं कर देते हैं? ठीक है, जो पंचो की रा है, आज से हम एक नया जीवन शदू करेंगे, आज के बाद जिन्दगी में हम कभी शराब नहीं पिएंगे हमारे बापु, जिन्दआ नहीं अँगी बैटे तुम भी जल्दी से तयार हो जाओ हमारे साथ चलना है तुम्हें अच्छो बापू सुनिये घर में राशन पानी खतम हो रहा है बच्चों के पास धंके कपड़े नहीं है पहने के लिए और दिवाली भिसर पे आ रही है और यह तो कोई बात नहीं सुल्टान भाई आ आठ बापू कर दिया, अब भले यह पईया तूट जाया लेकिन हमारा कसा और नटबल अपनी जगा से कभी नहीं सकता है बापू tähän वाँ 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 सुभान आला अला वाँ तुम्हारा भीटा तुम्से भी बड़ा कारीगर है शुक्रिया चाचा शंकर तुम सुबह कह रहे थे ना के तुम्हें जल्दी जाना है और कुछ खरीद फरोख्त करनी है मैं तुभारे लिए पैसा लाया था यहलो नहाँ चाचा बापू ने आज से शराब पीना छोड़ दिया है। मैं बहुत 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 मुबाराक हो। इसी बास तो इहलो दोसो रुपैं और लो… और जा करके नई जिनदगी की शुरुबात करो। मामा मिठाई नहीं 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 पिंकिन नहीं रख दो एक दोना मा आज तुम्हारे बाबुजी का जनम दिन है उनको आ जाने दो हम साथ में उनका जनम दिन मनाएंगे और खूब मिठाई काएंगे बिल्लू बैचे हमने सब चीज़े खरी ली है ना को तो हम काट के जमना में बहाई दिया अब तोरे खुले डिरा में कहीं हम जवाब देने के लिए आए हैं बुजवा उस दिन रात को तू भी पिया हुआ था और मैं अब छोड़ो रात गई बात गई नहीं रात तो गई मगर बहुत नहीं हुआ हुआ किया लोग कियाँ वहा हुआ कियाँ झाले जड़िक मेरी बाफ को मने जड़िक झाल्चार झाल्ट हाँ हाँ प्राइब! प्राइब! मादब! मादब! प्राइब! बापू! जिस खत्यारे ने आपकी जान लेकर अम्मा के माते से सिंदूर मिटा गिया मैं उस शैतान को जिन्दा नहीं छोड़ूगा बापू! कभी नहीं छोड़ूगा! कभी नहीं! नहीं दिन्न महीं ऐसा मत सोच! इस वक्त तुई अपने छोटे छोटे भाई बहनों और अम्मा का साहरा है! पूरे परिवार का बोश तेरे कंदों पर है! पहले तु अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर! बदले के लिए तो सारी जिन्गी पड़ी है! ठीक है! जब तक मेरी सारी जिम्मेदारियां पूरी नहीं हो जाती ठंठंती वारी! तब तक तु जिन्दा रहेगा! और उसके बाद तेरी चिता जहेगी! माफ करो बहिन! अब मैं और उधार नहीं दे सकता कल रात से मेरे बच्चेबू के हैं लाला जी घर में अनाज का दाना तक नहीं है सिर्फ आज के दिन थोड़ा सा राशन दे तो बड़ी महरबानी हो कि आपके देखो बहन, मैं एक मामूली छोटा सा दुकंदार हूँ अगर सबको मैं ऐसे ही उधार बाढ़ता रहा तो एक दिन ये दुकान मुझे बंद कर देनी पड़े बहन, अब मुझे और ज्यादा शर्मिन्दा मत करो मुझे और शर्मिन्दा मत करो बहन मा कुछ खाने को दोना मा, बहुत भूग लगी है माуск, मा भूग से जान निकल सिय है मा HU रोटी का एक अधुक्डई ही दोना मा मा क्या आज भी हमें खाने थोगी मा कुछ तोना मा, बहुत भूग लगी है मा War कुछ खाना निखाया मा, कुछ तो दो ना मा, मुझे बहुत भूग लगी मा कुछ तो खाने कर दो ना मा, बहुत भूग लगी ना मा कुछ तो खाने कर दो ना मा, बहुत भूग लगी ना मा ये मुझे किस पाप की सजा दे रहे हो प्रभू ये कैसा इंसाब है, कि एक मा के सामदे उसके बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, रोटी के एक एक टुक्रे को मौत आजा है, मैं क्या करूँ प्रभू, मैं क्या करूँ अगर तुम मेरे भूख के बच्चो को रोटी नहीं दे सकते, तो मुझे मौत दे दो, प्रभू, मुझे मौत दे दो, मुझे मौत दे दो अ, मйा, मा, मह रो, मुझे मौत फूत नहीं, महा, मतत दलिकान नहीं आजी आए अपाइ प्रूत नहीं हरे, प्रभू, मदय के बच्चjungे डिक्सित नहीं हरे एब बगवाण हमें चल्दी से बढ़ा कर दो, ता कि हम इतना कमा है, इतना कमा है retour अमारी अम्मा और भाइबन आमेसा सुखिर है और इनके आखों में कभी दुख के आसों न देखे कभी न देखे लुबिटी, अम्मा पेपे पेपे गांधी जी ने हमें अंग्रेजों से आजादी दिलाई बिलू, अरे आशा, तु अभी तक जाग रही है? हाँ, जब तक तुम नहीं आते, मुझे नीन नहीं आती तु तो पागल है आशा? ठीक है लेकिन एक बार बताव बिलू, तुम दिन रात काम करते-करते ठक नहीं जाते? नहीं, मुझे काम करना बहुत अच्छा लगता है और मुझे तुमसे बाते करना अच्छा लगता है ठीक है ठीक है, चल अब तु सोजा रात काफी हो गई है अच्छा, मैं चलता हूँ अच्छा लेलो बेलो बेटें तुमारे पैसे शाबाज शाबाज बेटे शाबाज मैं तुमसे बहुत खुश हूँ यह अपनी तरखा के दोसरों पहलो शुक्रिया चाचा ये जो घर नांगन है एकार कहां है ये जो घर नांगन है एकार कहां है तुझो जैते भाई बेहन है देवी जैती मा है ये जो घर नांगन है मां का आचन सबसे पावन अपने धर की छाया मैंने पाई साबसे बावन कारी दुनिया जब से मा को पाया हसते गाते जीवन सबके खुशियों में लहराए जिसने काते और रस्ते में वो मुझको मिल जाए वो मुझको मिल जाए दिल्लु भया प्यारा प्यारा दिल्लु भया प्यारा प्यारा दिल्लु भया चक्षे ध्यारा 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 ये जो घर आगने है ऐसा आधिक नहाँ है दिल्लू भैया जाम हमाले देविजे जी माँ है ये जो घर आगने है मिल जो घर हम यो ही हर पर दुछ सुस्पाटे अपने एक ही रहता एक ही मंदिर एक ही जब के चपने एक जनम क्या जनम जनम तक साथ रहे हम सारे एक तुझे का प्यार हमेशा मन में रहे हमारे ये जो घर नागन है खेता और साहरे दिल भईया राह हमारे दिल भईया राह हमारे देविजे की माँ है ये जो घर आगने है करता दीए ये जो जशेता जागने ये जो लए जसका औरसी बा रहे हमारे वे जो साहरे ये जर चंदीर ज बातलके क्सूपस्यर अचक जागते प्जावड़ grandfather मैं उ्याम साहरा प्यक्रोड़ है रेड़ी चाचा शाबाज बेटा शाबाज बेटे दरा देखा दरा सभाल के चलाब बहुत भी बाड़ हुती है बेहर ट्रैपी के हम लोग परेशान हो जाते हैं बेटा है दरा हूश हो आसे ठीक है आप बिल्कुल फिकर मत करो जाचा शाम को मुलाकाथ होगी इंशाला हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ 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 ह गवरामत बभबु जी, रास्ता कहा है रोक़ भाएया ? हाँ, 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 शैतान सिंग तेरे जैसे भीकारी का नहीं, ऐसी मोटी आसामी का रास्ता रोकता है, और उसका वजन हलका करता है इस शहर में किसी मा ने ऐसा शैतान पैदा नहीं किया जो बिल्लू की सवारी को हाथ भी लगा सके ऐसा क्या? भलाई चाहता है तो अपने इन चम्चों के साथ पतली गली से फूट ले साले लास्ता तो मैं तुझे चोड़ी गली का दिखाता हूँ लासर हुच्ता जा वासर है। कैसे एक थे किसी में और 2 भल है वपने वह लгास प्रॉढ़ी लगाँ तर दो पूदार दिना दोड़क, करो पूदारी Summit पोड़को 153ST कर दोड़ revis gखिना पो जोड़को 204 246 कर दो आजिती दोड़को 25 कर दोड़को 256 25 ÷ लीजिये बाओ जी, समाली अपने अमानत बिल्लू, तुमने आज हमारी जाहन ही नहीं बचाई बलके हमारी बेटी के सपने तूटने से भी बचाए है हाँ भाईया, कल बेटिया की शादी है, ये सब देना है दहेज में बिल्लू, आज तुमने जो हम लोगों पे ऐसान किया है, इसका बदला मैं कभी भी नहीं चुका सुभूँगा तुम मेरी तरफ से छोड़ी सी भेट स्विकार कर लो आपको इन पैसों की मुझसे जादा जरूरत है, बिटिया की शादी में खर्च का देना है इतिहास के बादशाहों ने तो खून खराबे की और लूट मार की, और तुमने आज खून खराबा और लूट मार को रोका, तुमने अपनी जिंदगे खत्रे में डाल कर हम दोनों की जान बचाई, तुम इनसानियत के नजर में बिल्लू रिक्षा वाले नहीं, बिल्लू ब यह मायम मोह के जाल में हमको कहां फसाते हैं, हमको नहीं चाहिए उठाओ, आपने मुझे करोणों की जमीन कौडियों में दिल्वा दी है, हम दिल्वाया, और नहीं तो का, ना हम प्रेम नगर की गरीबों की बस्ती जलाते, और ना ही इनको फाइब स्टार होटल बनाने के यह जमीन मिलती, यह सब तिवारी जी की किरपा से हुआ है, हाँ भाई राम छवीले, यह आधा पईसा ले जाके गरीब भाई बहिनों में बांट देंगे, इतने सारे रुपाए भूके नंगों में बांट देंगे, तो सानी साहिब, इसी को कहते हैं पॉटीलिक्स, पॉलि तुम जाओ, आगे पब्लीक है, जब हमने सुना कि कुछ समाज भी रोधियों ने, हमारे दुष्मनों ने, हमारे गरीब भाईयों के घरों को जलाकर खाक कर डाला, तो हम भूरन मुख्य मंतरी जी के पास पहुंचे, और काचीम्स मिनिटर साहिब, यह आपके सासर में क्या गुर्णागर्दी चल रही है, हाएं, इस सहर के अमीरों ने, गरीबों को घर से बेघर कर दिया है, तो भाईयों, आपकी दर्द भरी कहानी सुनकर, मुख्य मंतरी जी, बच्चे के समान फूट फूट के रोने लगे, और फिर आओ देखाओ नताओ, और अपने सकट्री को आवाज दिया गए, सकट्री, हिया आओ, जब सकट्री आ तो कहा, कि सब जमीन करीब लोग के नाम पे लिग दियो, और आप लोगों के नाम पे जमीन लिग दिया त जालिये तो बजा इस बात पे, मगर जमीन मिलने के बात भी भाईयो, हम रात भर सोई नहीं सके, हम सोचा के भाई ठंठन, जमीन कमिल गई, मगर आपकी ये गरीब भाई, ये मजबूर बोहिने, ये अपना घर कैसे बनाएंगे, तो सूरट निकरने से पहले हम फचला किया, के ठंठन, गरीब को अब आत कर देो, तो भाईयो, हम अपने बाप दादा की आखरी निसानी, गाउं की हवेली, जमीन जादा, सब बेच के, आपके हुजूर में हाजर होई गए हैं, ठंडन तिवार जी के, ये हो, ठंडन तिवार जी के, भाईया, राम छबीले, अब देर किस बात किये भगवान का नाम ले और शुरू हो जाओ पस ये पुन्ने का काम भी किया देता हूं भाई आये नमस्कार पंडित जी अरे नमस्कार रिक्षा रोको भाई रोको पुरिसी देर हो गई पंडित जी आवा आवा पाई लागी पंडित जी अरे अभी कहां लागी पहले लागो तो जाही पकरे की मा कब तक खैर मनाए जी ठंठंती बारी अरे या जो थी है इसे लालेथे आगे पनाभी किक्रक केंडित जी थे आख पिरो अरे, बेटा, तु आ गया? पसीने, पसीने हो गया है. मैं पानी लेकर आती हूँ. तु तो कला आने वाला था, ना? हाँ, आमा, वो पैसो का इंतिजाम करना था, इसलिए देरी हो गई. ये लोग 1100 रुपे, एक गड़ियान आज बेचा है. फिर क्यों आना आज बेचा तुने? देखो, अमा, हम लोग भले ही एक रोटी कम खाने, लेकिन बच्चों की पढ़ाई लिखाई में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, है न, अमा? ये लो भया. जोदी तुरी पढ़ाई कसे चल रही है? बहुत अच्छी भया. ये तो हमेशा कालेज में फर्स्ट आती है, लेकिन दिन रात एक ही रट लगाये रहती है, कि मैं तो B.E.D. करके आशा दीदी की तरह मास्टर नहीं बनूँगी. अमा, ये मास्टर नहीं बने हैं कुछ भी बने. हमें तो इसके हाथ जल से जल पीले कर देने हैं. इस ससुरे टीवी ने तो बच्चों की पढ़ाई का सत्या नास कर दिया है, आग लगे ऐसी टीवी को. क्यों आग लगे, तुम्हें नहीं देखना तुम मात देखो, मगर हम तो जरूर देखेंगे. देख देख, तेरे सामनी के ऐसी जबान चलाती है. पिंकी, खलत बात, जबान नहीं चलाते हैं. भाया, अभी एक कलर टीवी ला दो ना. ये क्या पिंकी, भाया को थोड़ा आराम करने दो, आते ही भाया से फर्माईशी शुरू कर दी. कोई बात नहीं जोती, कोई बात नहीं. देखो, अभी कलर टीवी हमारे बूते की बात नहीं. लेकिन अपने भाई रवी को कलक्टर बन जाने दो. उसके बाद कलर टीवी तो क्या? चम-चमाती हुए गाड़ी घर में आ जाएगी है. ये देखवा आगे या रवी. भाया, आप गाउंसे का बाए? अरे अभी अभी आ रहा हूं, भाई. पहले ये वादा तरी पढ़ाई कैसे चल रही है? पर्स क्लास. देख, हम भी यही चाहते हैं कि तु खूब पढ़ लिक के जल सजल बहुत बड़ा कलक्टर बन जाए. हाँ भाया, जरूर बनूँगा. लेकिन पहले मुझे में पास करना है. उसी बाद I.S के कॉंपटिशन में बैठूँगा, फिर कलेक्टर बनूँगा. बिल्कु ठीक है. लेकिन कलेक्टर बनने के बाद भाई तुझे हमारे काम करना पड़ेगा. अपनी पिंकी रानी के लिए एक रंगीन टीवी और चमचमादी मोटर गाड़ी लानी होगी. आपका हुकुम सर आंखो पर भाया, मैं घर के लिए सब चीज़े लाएंगे, तब तक मैं बुड़ी हो जाओंगी. तु जा जल्ली से मुझा दोकर तयार हो जा. मैं सब के लिए चालाती हूँ. मैं सब के लिए था चमचमाची ख जालाती हूँ. मैं सब के लिए हूँ को चालाती ही। हुआ हूँ झालाती हूँ जवाँ जवाँ ओजवाँ इस जवाँ है कहा कहां उसका पता दे ज़रा मुझको पता दे कब उसको मिलूगा एक बार मिला दे यार मिला दे जवा जवा ओ जवा इश्क जवा है कहा कहा ओ कहा उसमें तहा है मुझको पता दे कम उसको मिलूगा एक बार मिला दे यार मिला दे जवा जवा दे जवा दे जात जवा दिल है जवा मक्त समा है, ऐसे में हाए मेरा यार कहा है जात जवा मक्त म समा है, ऐसे में हाए मेरा यार कहा है जवा जवा ओ जवा इसको मेरा यार कहा है कहां कहां ओ कहां उसमें नहां है उसका पता दे उसको मिलूगा गवार मिलाते मिलाते इस दिन से उसके मेरे लेन रड़ गई कैसे रहू होश में होश उड़ गई दिन रड़ गई होश उड़ गई दिन रड़ गई जिस दिन से उसके मेरे लेन रड़ गई कैसे रहू होश में होश उड़ गई दिन रड़ गई होश उड़ गई मस्की में तुमरा मातार जवा है जवा जवा ओ जवा इश्ड जवा है यहाँ यहाँ ओ यहाँ उसको मिलेंगे इवर के मिलेंगे जूमती बाहर में भिल के फूल गिलेंगे पूरे के आईए आईए आओ हुजूर तुमको बाहरों में ले चलू नजारों में ले चलू अकेले में ले चलू बस बबा बस अपने एक कदम और आगे नहीं चल सकती सच तुम्हारी कसम मेरी टांगों में बहुत दर्ध हो रहा है विजाजत हो, तो तुम्हारी इन गोरी गोरी टांगों को मैं दबादू और अपने इन फॉलादी हातों से तुम्हारे नाजुक बदम का धरद मिटादू देखो विजय, मेरे बदम को हाथ मत लगाना हाथ मत लगाना, फिर, हाँ, बोलो-बोलो, बोला देखो विजय, इस वक में बहुत सीरियस हूँ अच्छा, इसका मतलब आग जो है, वो तोनों तरफ पराबर के लगी हुई है चोड़ो मुझे, आग कहा तक भागती है मेरे विजय, मेरे विजय, छोड़ो मुझे, मुझे नहीं मादून था, तुम इतने गिर हुए इंसान हो गिरा हुआ, यू मिन डाउन टू अर्थ, हाँ, आएम, बलतकार यू मिन रेप, वो भी राजा के सामने, हाँ यार, ये चिकना लॉंडा, सालीस लॉंडिया के साथ अकेले ही मजा लेना चाहता है नहीं, जोती, तुम्हें जान देनी की कोई ज़रूत नी तुम्हारा बलतकार करके, मैं तुम्हें अपने हाथों से उक्ताओकर इस पहाड़ी से नीचे फेक दूंगा मैं तो विलन की एक्टिंग कर रहा था ये अपनी बैंट को कि दर लेके जा रहा है रुक अभी बताता हूँ कि साला कौन और जीजा कौन कर दो चकिंगा है कि रच्किंग कर रहा है लाँ यहाँ झाहेट। रुबे सालो, कहा बाग रहे हो? नहीं, नहीं जोती, जोती अरे पकली, मैं तो मजाग कर रहा था भला असली हेरो कभी विलन बन सकता है क्या? जोती जोती चलो कहीं जाडी में चले तुम बहुत बुरे हो गुजे यहलो मुन्ना गुरू और यह बताओ कि इलेक्शन की तैयारी कब से करनी है शुरू किस साले पे श्यनी की मादशाई है जो ठंठन तिवारी के बेटे मुन्ना तिवारी के सामने कॉलिज प्रेजिडेंट बन सके सही का अस्ताद वैसे भी मुन्ना तिवारी लोहे पर तब चोट करता है जब लोहा बहुत करम हो हाई कर्मी अब अटन ना आगे अभी बाल क्या बोलू गुरू खुदी सामने देख लो हाई मुन्ना हाई पिंकी अगे शनी की मांदशा क्या बात है आज तो बहुत ही खुबसरत लग रही हो किस पर बजलियां गिराने का रद है जैसे तुम्हें मालूम ही नहीं आज कौन सा दिन है कौन सा दिन है फ्राइडे फ्राइडे याने शुक्रवाद मैं हर शुक्रवाद को संतर्शी माता का व्रत रखती हूँ किस उलू के पठे के लिए तुम्हारे लिए और किस के लिए ओए मार डॉला जाने मन कहो तो तो जिसन एक जान हो जाए तुम्हें पसंद है तो पहले क्यों नहीं कहा यह डाइमंड रिंग मैं उसी वक्त तुम्हें दे देता आ आ आ आ आ आ आ आ आ आप खुशी है ओम्हाद और कितना इंतजार करना पड़ेगा हमें जिसने बरसो तुम्हारा इंतजार किया है क्या उसके लिए थोड़ा सा भी इंतजार नहीं कर सकते हमें तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं कतनी आ आशा जो काम तुम्हें करना चाहिए बिलू वो काम मैं क्यों करूँ अब तुम्ही बताव आशा ऐसे हालात में हम अपने बारे में क्या सोचे बैठो हाँ आशा हमें रवी को पढ़ा लिखा कर कलक्तर बनाना है जोती और पिंकी की शादी करनी है इसमें नमालूम कितना समय लग जाए हो सकता है पूरा जीवन ही लग जाए तुम कब तक इंतजार करोगे हमारा आखरी सास तक सिर्फ एक बार एक बार अपनी जुबा से हाँ खेदो डाडी गुड़ीवनिंग डाड डाडी गुड़ीवनिंग अंकल वड़ी गुडबाइनिंग बोलो नी अरे बाबा, सुभेडे का दो बज गया सौरी डाडी इतना रात तलक तुम लो कित दर था बड़ाबड बोलो वह क्या अंकल आज हमारे कॉलेज में आनियोन फंक्शन था ना अच्छा येस अंकल हम दोनोंने फंक्शन में एक्टिव पाट लिया अच्छा पूछो मत अंकल हम दोनोंने वहां समा बान दिया हाँ ड़ी बाइकोड लोग हमारे प्रोग्रम में जूँ उठे थे सच अंकल तुम दोनों मेरे को लल्लू समझता है हरे बाबा हम भले ही लाइफ में एक बार शादी बनाया मगर हजार बार बारात में तो गया है नहीं जडा मेरे को वह कालिज का नाम तो बताओ जिदर साला साल में एक बार नहीं दस-दस बार अनिवल फंक्शन होता है आप हमें घलत समझे आंकल देखो डवी इस तिल से तुम और तेल नहीं निकाल सकता हरे बहुत हो गया यह डिरामा तुम दोनों का हरे बड़ी साइं जब तुम दोनों नवा नवा प्यार किया तो रात को आट बजे आया मैं बोला भाई टिकमदास जाने दो दूसरा टाइम तुम लोग रात को दस बजे आया मैं बोला भाई टिकमदास आने दो अब जब तुम लोगों का प्यार और जबरदस्थ हुआ तो रात को साला बाड़ा बजे आया अड़े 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 मेरा तो कान खड़ा हो गया और शादी के पहले आज रात को तुम लोग दो बजे आया अरे भाई, अगर किधर गलती से मैं तुम दोनों का शादी बना दिया तो तुम लोग तो साला ह्टर के अंदर आए गई नहीं नहीं, अंकल, ऐसी केसे हो सकता हैं? अरे कैसे नहीं हो सकता, बंदल, मत मान मेरे को अरे तुम दोनों सभी कुछ कर सकता हैं अभी इसलिए रवी बेटा मेरे को साफ साफ बताओ के मेरा डाकर के साथ मैं शादी कब बनाएगा तुम खलास, बोलो वो क्या है अंकल की, अभी तक मेरी पढ़ाई भी नहीं खतम हुई है तो प्यार क्यों चालू डगता है अगर शादी नहीं तो प्यार का नातक भी नहीं कुछ समझा बेबी हाँ तो इधर खड़ा क्या है जाओ चलो अपना रूम का अंदर जाओ बोल अच्छू, अरे ये पढ़ाई वाले छोगड़े को जाके कबारी बजार में छोड़ कराओ, जाओ गुड़नाइट अंग्ल, शट अप गुड़नाइट, वैसे छोगड़ा तो अच्छा लगता है, गुड़नाइट भी बोलता है बिल्लू बेटे, इस कमर तोड महंगाई के जमाने में तुम साइकिल रक्षा खैंच कर दस जनम तक अपने भाई बहनों के लिए कुछ भी नहीं कर सकते और फिर कदम कदम पर तुम्हें पैसों के तकलीफ ये मुझसे देखी नहीं जाती बेटे तुम तुम ऐसा क्यों नहीं करते के अपने घर को गिर्वी रख दो और बैंक से कुछ पर्जा लेकर के एक आटो रक्षा खरीद लो चाचा जिस घर में हम रहते हैं अगर उसको ही गिर्वी रख दिया तो फिर हम रहेंगे कहां खमाल करते हो बेटे अगर बैंक तुम्हें रुपया देगा तो तुम्हें घर्ज निकाल थोड़ी देगा फिर भी चाचा ओ हो बेटे मेरी बात मानो तुम नया आटो रक्षा लेलो रहा बैंके कर्जे की बात उसको आहिस्ता इस्ता किस्तों में अदा कर देना सब लोग यही कर रहें न पिर तो चाचा गाओं में अपना बहुत बड़ा मकान है हम उसे गिर भी रख देते हैं हरे यह तो बहुत अच्छी बात है फिर तु तुम समझो के मैंने मैनेजर से बात कर ली तुम्हें कर्जा मिल गया और तुम्हारे हाथ में नया आटो रक्षा आ गया ताला अम्मा कहा गए अरे वाह यह नए कपड़े यह नए जूते और यह नया आटो रक्षा बात किया है सरकार कहीं तुम्हारी लोट्री तो नहीं लग गई नहीं तो फिर इससे कहां से उड़ा लाए हो उड़ा लाए का मतलम अरे यह हमारा अपना है जूट मत बोलो मुझ से अगर जूट हो जो सजा चोर की वो हमारी खाओ कसम मेरी तुम्हारी कसम अब तो हमारे विश्वास करो देवीजी तुमने पहली बार मेरे सामने हाथ जोड़े है इसलिए विश्वास कर लेती हो क्योंकि तुम मेरे अपने हो सुनो, तुम संड़े के संड़े इसमें मुझे सेर करवाओगे, मैं ऐसे खूप सजाओंगी, सजने के बाद ये बिल्कुल ऐसा लगेगा, जैसे हमारा छोटा सा घर, प्यारा सा घर, सुन्दर सा घर आये आप रुकिये प्रणाम पंडिजी प्रणाम सरवारिष्ट शान्ती रामचवीले ये देवी कौन है? ये गंगा देवी है भईये बहुत पवित्र नाम है ये अपने मुन्ना बाबु के स्वर्गवासी प्रोफेसर साहाब की बीवी है अच्छा अच्छा हाँ पंडिजी मैं एक विद्वा उरत हूँ और दो छोटे छोटे बच्चों की दुखी मा हूँ जी हाँ पंडिजी विचारी बहुत मुसीबत की मारी है आप जल्दी से इनका कल्यान कर दीजे हम चलते हैं प्राण चलते हैं सेवा बोलो दीवी आप थोड़ा मैनेजिंग कमेटी को बोल दीजिए इनके प्रॉविडेंट फंड का पैसा मिल जाएगा मेरे छोटे छोटे बच्चे पल जाएगे आपको जिंदगी भर दुआ देंगे पंडिजी तो समझ लो देवी कल ब्रह्म औरुद पे पैसा अवश्य तुमारे हाथ में होगा लेकिन हमें क्या मिलेगा ये क्या पंडिजी मैं एक विद्वहारत हूँ मुझ पर दया कीजिए पंडिजी कोई बात नहीं ठंठं दीवारी एक बार जिसे छू लेते हैं उस सदा के लिए सुअगन हो जाती है छोड़ दीजी पंडिजी आ गया लीजे पंडिजी आ गया समाकना जरा पूजा में देर होई गई बैठी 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 बिराजी कैसे भाई आप पस आप एही की गिरभाय पंडिजी लाम चबीले दरीदर नारायन भोज के आयोजन में कोग कमी तो नहीं रह गई न भाई आप चिंता मत कीजिए अपने अब्दुल भाई भोज के प्रबंद में जी जान से लगे हैं आपके द्रार से कोई भूके पेट नहीं जा सकता वहाई तो हम जानते हैं बैठिये बैठिये मौई repषार 4 बैट बैठो हाँ तो भाई आप प्रसंद पूछी है तो हम उसका अन्डर्वियर देएंगे इंटर्वियू हां इंटर्वियर देंगे मतलब जवाब देंगे पूछे पंदज जी, आप महिने के हर आकरी सवंबार को जिस दरिद्र नाराइन भोज का आज़न कराते हैं, उसका उद्दिश क्या है? हमारा धर्म, हमारा चरित्र, नहीं समझें, हम समझाते हैं, का है कि हर चरित्रवान आदर्श पुरुष का ये पहला धर्म होता है कि अबलाओं के और खास कर विद्वाओं के दुख दूर करना, उनके आंसु पोछना, मतलब समाज के गरीबों की सेवा करना, तो वही कर रहे ह हम हैं तालिया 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 और इसीलिए हम हर महीने, दुरुट नरायन भोज का आयोजन करते हैं, यह आ का देख रहूँ हैं देखो अरे वो गसीता भाई पत्तल सारे खतम हो गये हैं मोहन जी अभी तक आयनी लोग भूके ख़ले हैं सब बढ़े भी ये जरा समान को हाथ लगा देंगे पने जी की वाओ पने जी वाओ Надे जी वाओ जिस बेरहमी के साथ तुने मरे बापो की खत्त्या की थी वो मैं आज तक भूला नहीं यूँ ठंड ठंती वारी और नाहीं कभी भूलूँगा लेकिन सही वक्त आने ते वाँ, वाँ डड़ी, वाँ क्या चॉइस आपकी वैसे इस कुवारी कन्या का मुखडा शेहरनी फिल्म की हिरन श्री देवी से 99% मिलता चलो, साल फर के बाद तुझे ये लड़की तो पसंद आई अरे मम्मी, ऐसी खुबसूरत लड़की तो माने देखी नहीं आज तक अगर इसे कोई लंगणा देख ले, तो दोड़ कर गले लगा लेगा और कोई अंदा देख ले तो उसे दिखाई देने लगेगा वा, क्या लड़की है अगर ऐसी बात है, तो मैं इनसे कहकर तेरा रिष्टा पक्का करवाए देती हूँ अजी, मैं फोरा रतनाल को टेली फोन करके, इसकी शादी के तारीक पक्की करवा देता हूँ नाय नाय डैडी, ये शादी के मामले में आप तुफान मेल की हो जाते हैं, फिर ओही बात यस टैडी, पहले आपका ये लायक बेटा अपनी पढ़ाई फिनिश करेगा, उसके बाद अपनी लाइफ फिनिश करेगा मेरा मतलब है कि ये आठे, दाल और नमक के चक्कर में फुसेगा बेटे, पढ़ाई लिखाई करके तुझे कौन से नौकरी करनी है? अपने डैडी का बिजनिस से तो संभालना है शादी आज करो या कर, तुझे इससे क्या फार्क पड़ता है? बहुत फरक पड़ता है ममी, बहुत फरक पड़ता है सुलिया आपने, इसने फिर से अपना पुना ड्रामा सुरू कर दिया है जब आपके साहबजादे को साधी नहीं करनी है, तो क्यों पिछले एक साल से मेरा जीना हराम कर रखा है जब इसलिए क्या आपको सास बनना है आप इतना गुस्ता क्यों कर रहें हैं? कितने ही करोपती घरानों से रिष्टे इसके लिए आए लेकिन इसने सब पर ठुगला दिया, आखिर मुझे समाज में रहना मैं आपके लाणने बेटे के लिए लोगों से बिजनिस रेलियसन खाब ने कर सकता अगर ये शादी करना नहीं चाहता तो मैं क्या करूँ? कुछ मत कीजिए, लेकिन आएंदा इसकी शादी का जिक्र मुझे से मत करना पर सुने तो जो कुछ भी सुनाना हो, अपने बेटे को सुनाओ विजे बेटे, तेरे टैड़ी तेरे दुश्मन नहीं है लेकिन आज तुने उनका दिल तोड़कर अच्छा नहीं किया दुबारा उनके साथ ऐसा मत करना पेटे नहीं, विजे नहीं, इतनी जल्दी में तुमसे शादी नहीं कर सकती मगर क्यों? अब तुम ही बताव विजे, पिलू भाई ये जैसे इंसान के लिए क्या मेरा कोई फर्द नहीं बनता? जिन्होंने बाबुजी की मौत के बाद दिन रात मेहनत करके हम सब भाई बहनों की अच्छी पर्विरिश्की जोती, मैं तुमारी बात से कहा इंकर कर रहा हूँ? मगर इसलिए मैंने फैसला किया है कि मैं टीचर बनूंगी और भाया की जिन्मेदारियां पूरी करने में उनका हाथ बटाऊंगी देखो, मेरे सामने भी बहुत बड़ी समस्या है आजकर मेरे डाड़ी शादी पे कुछ ज़्यादा ही ज़रू डाल रहे है और साथ में मम्मी भी अगर उनने मेरी शादी किसी और जगा तैय कर दी तो एक साथ तीन तीन जिंदिगियां बरबात हो जाएंगी उस लड़की की, तुम्हारी और मेरी भी अब तुम्हीं बता मैं क्या करूँ देखो जो थी, यह सोचने का नहीं, फैसला करने का वक्त है ठीके बिजे, तुम हमारे घर आकर बिलू भाई से बात कर लो हम, और बिलू भाई या मेरे डैडी से बात कर लेंगी मैं अच्छी तरह मालू होना चाहिए, मिस्टर बिलू रिक्सेवाले कि दुनिया के किसी भी रईस आदमी ने अपनी खांदानी अमेरी को तलाक देकर गरिभी से निकाह नहीं किया है और जो बेखुफी किसी ने नहीं की, ओ मैं भी नहीं करूँगा आप कहना क्या चाहते है मेरा बेटा विजय जिसे अपने बेहन के प्रेम चाल से आजाद करनी की क्या किमा चाहते हो बो मैं आपसे रिष्टा जोडने आयों सिर्जी तो कौन मना करता है, सौदा पठाओ और फॉर रिष्टा जोड़ लो हमसे लगता है मुलाकात बदकस्मती से एक बेटे के बाप से नहीं, एक बनिय से हुई है बनिय से मुलाकात हमेशा फैदे मंध होती है, मिस्टर बिल दूरिक से वाले बोलो कितना चाहिए, लाक, दो लाक, पाच लाक, बोलो जो आदमी अपने बेटे की ममता को तिजारत बना रहा है वो एक अच्छा व्यापारी तो हो सकता है, मगर एक अच्छा बाप नहीं हो सकता लेकिन मैं उन गेरे वो भाईयों में से नहीं हूँ जो अपनी बेहन की खुश्यों का सौधा, इन कागस का चंद रंगीन टुकडों के साथ करता वेरी गुड, चलाते हो रिक्षा, मगर पैत्रे बड़ी हुश्यारी से बदलते हो बोली थोड़ी और बढ़ाया सकती है मिस्टर बिल्लू रिक्षे वाले उफनट वर लाल लेकिन सेट रॉसनलाल पैर की जूती को अपने सर का तास नहीं बनाएगा बस कीजिए सेट जी, बस कीजिए मेरी शराफद, मेरी खुद्दारी और मेरे सुविमान को और नगना मत कीजिए आप बिल्लू किसे खुलाम नहीं है अपनी मर्दी का मालिक है, अपने दिल का बादशा है बिल्लू ने अज़ तक किसी धन्ना सेट के आगे हाथ नहीं जोड़े लेकिन आपके आगे हाथ जोड़ रहा है, सिर्व इसलिए कि आप विजय के पिता है, श्री रोशनलाल जी है इसलिए नहीं कि आपको धन्ना सेट, आपको कोड़ोफटिया रपदी है बिल्लू ने लड़की वाले के हैसियत से लड़के वालों के हिस्सत दिया चालाक नेताओं के तरफ भाशन मदो मुझे, अभी वी वक्त है, कुछ नहीं बिग्रा, समय दाले से काम लो, और ये पैसा ठाम लो अच्छा को मुम्किन क्या सकता है इस दौलत से तो हुक्म दे तो अपनी इस दौलत को, को वो इस रात के अन्हेरे को दिन के उजाले में बदल दे सुबह को उखने वाले सूरज को ठाम दे, और एक मुर्दे में जान डाल को उसे चलता परता इंसान तो बना दे ये तोलत आपके इस घर के निजाम को जरूरू बदल सकती है, लगिन विदी के विदान को नहीं बदल सकती है जीवन, विवा, और मुर्तू भगवान के मर्जिसे होते है इसलिए इन्सान का यह काम करना चैहे है भगवान का नहीं भख्वास, बर करो सेट जी जिस दिन आपको ये आइसास हो जाए कि मेरा ये नजरिया सही है मुझे आवाज दे लेना ये रिक्षावला हाथे हो जाएगा आप कुछ भी कहो उस भले आदमी की बेज़़त ही करके आपने अच्छा नहीं किया अच्छा या बुराई के बारे में मुझे मत समझाओ विजे की मा अजी आप कैसी बाते कर रहे हैं सही बाते कर रहा हूँ सेट रोसललाल एक टटपुंजी इरिक्से वाले की बेहन को किसी भी कीमत पर इस घर में किदम नहीं रखने देगा एड़ी गलत कहते हैं आप और गलत सोचते भी हैं क्या कहा ठीक कहा मैंने कौन से धरम शास्तर में लिखा है कि मैनत और इमानदारी की रोटी कमाने वाला इंसान टटपुंजीया होता है और उसके बेहन आपके घर की बहु नहीं बन तकती खामास हो जाओ विजये खामास हो जाओ मैं अभी मरा नहीं जिन्दा हूँ और तुम्हारे भले बुरे का फैसला मैं खुट करूँगा और तुम्हें कोई भी ऐसा काम नहीं करने दूँगा जिससे कि हमारी शान में बढ़ता लग जाए सारा शुहर मुझे खामदानी अमीर के नाम से बुकाड़ता है इंसन अपने व्यवार अपने चरित रे अपनी जुना करो ते सहरों को सहरा दिने वाला अमिर होता है जङका मायी बचाने वाला अमिर होता है सुना विजे की मा, अब मुझे जिन्दी की क्यासूलों के बारे में पुनार इनसाफ जाने से सीखना पड़ेगा ठीक है डड़ी, अगर आप अपनी जिदी पूरी करना चाहते हैं, तो शौक से कीजिए क्योंके भगवान ने आपको दौलत तो जरूरत से जादा दिया है, मगर दिल देने में थोड़ी सी कंजूसी कर गया विजे, मेरी बात तो सुन बेटे क्या सुनू मम्मी, क्या सुनू, जिस घर में मेरी कोई रक्तिकत पहचान ही नहीं जहाँ पर मुझे अपने दिल का दर्द जबान पे लाने की आजादी नहीं, वहाँ पर रहकर भी क्या करूँगा हाँ, मगर अब, अब मैं डाड़ी को सही रास्ते पर लाकर ही रहूँगा पले ही इसमे मेरी जान चली जाए लेकिन मेरी एक बात आप मत भूलेगा कि प्यार करना हर बेटे का जनम सिद्ध अधिकार है बेटे, बेटे, मात पसुन बेटे बेटे अ, लड़का राजी, लड़की राजी पीच में तिवार पिता जी अरे जिसको हमने दिल ये दिया है दिल का वही हदार पिता जी अरे लड़का राजी लड़की राजी, लड़का राजी लड़की राजी पीच में तिवार है जिसको हमने दिल ये दिया है दिल का वही हदार है प्यार करना हर बेटे का जनम सिद्ध अधिकार है प्यार करना हर बेटे का जनम सिद्ध अधिकार है hav Painti ऑार मा बंग्लार allied बंगाव... इड्ओवरना, प्रोडला मारू बंडप लिजब आ बंडप, विंडप इसे तो साइब मर् रोड़ ची सुझता Hayır Medcom सीरी पी हम गोज के पाले, अरलायला परभा चल दाले, मजनू अंकल पीर हमारे काले अमजा के हम चेले तारे, वकार हमारी प्यार ही काशी, प्यार ही काबा, प्यार ही संसार है, प्यार करना हर बेटे का जन्मसिद्ध अधिकार है आप्णी पहें जाप met तmostा है नफी दो डाल उआ हो नपितान जे लिसे, दो विसे, हो लाँ हो दो कर दो कर दो कर दो भी दो शादी पर पाबंदी कैसी, अरे पाबंदी की ऐसी तैजी, प्यार किया है, प्यार करेंगे, जुम के आगे नहीं जुगेंगे शुक्ते खेंगे, जुक्ते बोलो, दिल से दिल का प् riders, जिल का खूलो, ओ डैटी जी ऐ, तो बोलो, क्या जो की सिर्ट है क्या जो की सिर्ट हैаки अक, इनका अच्छा तो यह बात है, हम भी सर पे कभन बानद के तैयार हैं, जे उनका है प्यार हमारा याद रहेगा प्यार हमारा याद रहेगा भीषी ले ले लूँगा चली रहे चली तो क्या हो मेरे बैटे को मुझे कुछ नियुका मैं जिन्दा हो तैटी आदे टूट चुके तुम्य जोर दोर से धाण मारके रो ताके वो पूरी तरह से टूट जाए लो को वान भी बड़ी बड़ी किदरी कहा तक पुचे है? बरमदी तक आप पुचे है अरे तु सोच क्या रही हो? भ्योशी का नादक चालू कर दो उनके तंगू में घब्राद कर दो तुमने सब लोग यह क्या हो गया? यह क्या हो गया? सुमित्रा, सुमित्रा होस में आओ विजय, मेरे बेटे, यह तुम्हे क्या हो गया? सुमित्रा, सुमित्रा, तुम दोलोश्त्रा मुझे छोड़कर नहीं जा सकते, नहीं जा सकते इस दौलत में मुझे अंधा बना दिया था, अगर मैं विजय की बात मान गया होता, तो आज में राष्ट्रा सवनास नहीं होता अंकल, अंकल, तो मैं देखू, आंटी में अभी थोड़ी सी जान है, आप जल्दी से हां कर दीजे, तो बात बन जाएगी मुझे कोई इत्राज नहीं है, मुझे सब कुस मंजूर है घर भी हमारा लेकिन बिल्लू भाईया, हरी भरी जमीन बेचने का मतलब तो ये है, तुम्हारा इस गाउं से नाता ही तूट जाएगा अरे भाईया, नाता कैसे तूट जाएगा, हम तो इसे जमीन बेच रहे है, इतना बड़ा घर तो है, और जब घर है, तो हमारा यहाँ आना जना दो लगा ही रहेगा, नहीं अरे खेत तो आपकी आमदानी का जरिया है, इसे मत बेचो बिलो भाईया अरे आप लोग हमारी मजबूरी तो समझो, इस वक्त हमें पैसो के सक्त जरूरत है, शहर के सबसे रई इस घराने में हमारी बेहन की शादी हो रही है, अरे बेहन की खुश्यों के लिए जमीन तो क्या, हम भी बेचने को तयार है कर दो कर दे कर दो प्राइब करेंगे, यह रहा आपका एक नम्मर का दुश्मन, प्रभु दियाल मगर पहले उसको हमरा चेहरा तो दिखाओ, इसकी आँखों की पटी तो हटाओ नमस्कार भईया प्रभु दियाल, नमस्कार जनता के सच्चे सेवक और दिरिद्र नारायन पार्टी के चेरमें ठंठं तिवारी, तो यह है तुम्हारा अखली रूप मगर जनता की नेजर में हम, उनकी नेता भी तुह हैं बहुत बड़े जूट खदर के कपड़े पहन लेने से किसी गद्दार के सीने पर वतन परस्ती का ठपा नहीं लग जाता है ठंठं अब मैं तुझे सारी जनता के सामने नंगा कर दूँगा अच्छा अरे नहीं भाईया प्रभू दयार तुमको ये कफ्ट उठाने की जरुवत नहीं है कहा है कि इस पापी संसार में तुम जैसे सादुसंद के लिए क्रोनुचगा नहीं है इसलिए आज हम फैसला किये हैं कि आपको परमपिताप परमिस्वर के बास भिजवाई देते हैं हां तो जरा इनकी जिंदगी की लिवाबे पर ऊपर जाने का टिकट लगाई देना कैसी आगया भाईया नहीं थंदन नहीं अरे अरे प्रभू इस प्रभू दयाल को जरा अपनी चर्नों में जगात देते हो अगर हो तो इस किलाग को ठिकाने लगा तो अभी से बद्बू आई रही है हैलो हम ठंठंती वारी बोल रहा हूं तुम कौन बोल रहे है भाई तिरा जल्दी बोलो टाइम नहीं है हमरे पास तुससे जादा जल्दी तो मुझे है अरे कहा बात करते हो हमसे जादा जल्दी है हाँ क्योंकि आज मेरी एक जमेदारी पूरी हुई है और दो बाकी है जिस दिन में अपनी इन दो जमेदारियों से मुख्थ हो जाओंगा उसे दिन में तेरे गंदे शरी से तेरे पापी आत्मा को मुख्थ कर दूँगा अरे कहो लो तुम कहा बाकवास किये जा रहे हो हमरा अरे नहीं कोई रांग नमबर है अबला हमरा भाईयों और बहनों जैसा कि आप सब को मालूम है कि हमारी दरिद्रना अंट पार्टी के उम्मीदवार गरीबों के मसीहा मजदूरों के हमदर और इंसानों के भगवान शिरी ठंठं तिवारी जी आज हमारे बीच में विराजमान है मैं आप सब जनता जनार्दन की और से और अपनी और से हाथ जोड़कर पंडी जी से प्रास्ता करता हूं कि वो इस चुनाओं के महभारत में विरोधी देताओं की खाट खड़ी और विस्तर गोल करने का राष्टा हमें दिखाए आये पंडी जी आये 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 ना आये जाये पंडी जी आये You आपलों से कहा जिस खड़ा हो जाओ को ककले होगे अब आप लोग कहेंगे बढ़ जाो तो हम सरंदार आदे वैढ़ जाते हैं अछसे पंडी आपर पंडी ये क्या क्या को बीध जातों समझाए रहे हैं से पहले कियो बैट रहे हैं, उठी है, क्यों बुरा है का बुरा है उठी है, तो लेओ, हम फिर खने हो गए है, शुरू हो ज़ाइए, आगे बीज में मत बोलो, भूल जाएंगे हम, हाँ, तो हम कह रहे थे कि हम और मुहले ने अज तक बहुत बड़ा बड़ा नेता पही जात हां तो भाई हम यह कर रहे थे कि इस एलेक्षन में आप हमको जीताए देओ और हम एलेक्षन जीतने के बाद जया है हम आपको पांच रुबए में दिलवाएंगे हम आपको इस सहर में राम राज लाके दिखाएंगे साला हरामी सांप की अवलाद अब मैं तुझे जिन्दा देचाए अब मैं देचाए मेरे तुझे बिना मारे नहीं मरूंगा ठंड ठंड दिवारी जिस दिन मैं अपनी जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाओंगा उस दिन मैं तुझे इस दुनिया से मुक्त करतूंगा इस तरह छोटी छोटी बातों पर धीरत खोना अच्छी बात नहीं है तुम घर के इजद को छोटी बात कहती हो तुम ही बताओ पिंकी को पढ़ाई लिखाई में ध्यान देना चाहिए या कॉलेज के आवारा लड़कों के साथ घूमने फिरने में अभी पिंकी को उमर ही क्या है तुम्हारी नजर में वो जोटी होगी लेकिन अब वो बच्ची नहीं रही जवान हो गई है बीए में पढ़ती है और आजकर लड़के लड़कियों का साथ साथ घूमना आम बात है अगर ऐसी बात है तो तुम भी तो कॉलेज में पढ़ी हो तुम आज तक इस लड़के साथ क्यों नहीं कुमी जिस दिन ये पांचों उंगलिया एक जैसी हो जाएंगी उस दिन हर लड़की मेरे जैसी बेवकुफ कहलाईगी तुम चिंता मत करो मैं पिंकी से पूछ कर बताऊंगी कि वो लड़का कौन है अबे मुझे क्या पागल कुत्ते ने काटा है जो मैं तेरी बेहन से शादी करो अगर मेरी बेहन से शादी नहीं करनी है तो फिर पिंकी के साथ घूमता क्यों है इस तरह तो मेरी बेहन बदनाम हो जाएगी हो जाएगी अले वो तो पहले से ही बदनाम है क्या बोला कुत्ते सचाई हमेशा कड़वी होती है इसलिए पहले उसे हजम करना सीखो बिलकुल अरे जब अपना ही सिक्का खोटा हो तो परखने वाले का क्या दोश क्या मतलब मतलब यह हर भाई अपनी बेहन को सती सावित्री समझता है पहले जाके अपनी बेहन को सधार फिर किसी शरीफ आदमी का घरेबान पकड़ना हाट यह क्या कर रहे हो तुम बीच में मत बोलो आशा इस नालायक लड़की का दिमाग कुछ ज्यादा ही खराब हो गया है पूछो इससे यह कॉलेज पढ़ने जाती है यहावारा लोगों कहां मस्ती करने तो फिर देखता क्या है मार मार के हट्टी पस्री एक कर दे इसकी इसके तांगे तोड़ दे जिनके भल पर यह घोड़ी सी उचकती फिरती है बस बस भुड़ापे में जादा मत बोलो मा नहीं तो गला खराब हो जाएगा चुप हो जा पिंकी तेरी एतनी हिम्मत कि हमारे सामने अम्मा का मजाक उड़ा रही है जुबान चला रही है तेरी जान दे दो हो चोड़ो भी आएंदा यह ऐसा नहीं करेगी मैं इसे प्यार से समझा दोगी है ना पिंकी बढ़ी आई मुझे प्यार से समझाने वाली अरे पहले तू दो खुद समझा फिल मुझे समझा ना पिंकी इसे चुगल खोने मुझे मुझे मुना के बारे में पुछा इसे बूत के धुली ने मेरे खिलाब भाईया की कान भरे है और अब देखो यह कुद्नी अपनी ही लगाई हो यह आपको भुचाने का छुटा नादा कर रही है इसकी बात का बुरा मतमाना आशा कालेज में क्या पाव रख लिया इसका तो दिमाग ही खराब हो गया अरे ससुरी मेरे सामने आशा को उल्टा सिधा मत बोल बोलूगी एक बार नहीं हजार बार बोलूगी मैंने इसकी कोई भैस नहीं मारी जेस से धरूँ बेशर्म मुझे जवाब देने से पहले जहर खा लेती मैं क्यों जहर खाऊं जिसको खाने शौक सिखाए मना नहीं करूँगी कॉलिश में किसी लड़की के साथ हस बोली उसके सब सदबसा तक घूम फिराई तो कॉनसे बड़ा बाहर दूट पड़ा वैसे भी मैंने कोई नया काम नहीं किया मुझसे ताले जोती जीजी ने भी प्यार किया था और बाद में शाधी भी की थी अरी यहां क्यांदी विजय और मुन्ना को तराजू को एक ही पलने मत तोल दोनों में दिन रात का अंतर है विजय जोती का रिष्टा मंगने हमारे पास आया था और दूसरी तरफ हम उस घटिया मुन्ना के पास तुम्हारे रिष्टा लेकर गया थे ज्यानती है उस हरावी मुन्हारे सब के सामने तेरे बारे में हमसे क्या का कहा? क्या कहा? शेख़व लोगों के सामने हमसे कहा उसने कि अपनी बेहन को सत्वी सावित्री क्यों समझता है ऐसी लड़की से मैं को क्या, कोई भिखारी भी शाधी नहीं करेगा तेरी बयाद से ज क्यों से से उन्याकि ज़ते शारीड, मैं जिल्लो फैर पाने में ढूपके मर Deux चले ? मैं क्यो मरूँ तुम क्यों नहीं मरूँ मैं तो मरूँगी लेकिन तुछे साफ में क्यों मरूँ नई अमा, नई अमा, पिगी को मत मरूँ अब क्यों चुबारे हो पहला हाथ आप इनी मुझ पे उठाया था बदाश के वेक सिमा हो थी मा अब तक तो मैं चुप रहें लेकिन अब मेरे उपर उंगी उठाने वालों को बिल्कर ही छोड़ूगी एक एक ये पोल खोल दूगी इसकी तरफ इशारा कर रहे हैं तू किसकी बॉठ पूल खोलेगी पूछे इन भाहिया से मा, पूछे इन भाहिया से पूछे इस आशा से ये दोनों सुबाष्म क्यों लटाते हैं जो आशा की दिये हुए गुलाब के फुलों को अपने सिने से लगा कर अमनाथ की तौर पर रखते आएं क्यों इसलिए कि घर के पुर्णे है, तुंगजुल के समाल पवित्र है, और मैं छोटी हूँ, इसलिए मेरा प्यार पाप है, मापाप है, बक्वास बन कर, आशा, आश, बेशरम, ये क्या करतीया तुने, उस बेचारी ने तो तेरे भले के लिए कहा था, जाने वालों के लिए मत चिल्लाओ मा, मैं कि परवा नहीं करती, आप मैं बच्छी नहीं हूँ, भले पुरी की समझ, मुझ में भी है, जहां मेरा दिल चाहेगा, वह मैं आऊंगी, जाऊंगी, कुछ भी करूंगी, ये मुझे रोकने वाले होते कौन है, ये हमारे लगते क्या है, इनका हमारे साथ कोई नहीं है, ये हमारे सगे बड़े भाई नहीं है, मैं इनकी कोई बात नहीं मानूंगी, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं पिल्लू भया, प्यारा, प्यारा, पिल्लू भया, जक्ते न्यारा, तुम हो भया, मैं हो बहना, जानूंगी, मैं हर दम कहना ये जो घड रांगर है, ऐसा और सहा है, दिल्लू भया, जाम हमारे, दिल्लू भया, जाम हमारे, देविजे जीमारे, ये जो घड रांगर है अमा, याद है सोरह साल पहले जब हम इस घर में आये थे, पेंकी तब छोटी थी, बच्ची थी, तुम्हारे प्यार और इन लोगों की मुस्कराइट होने, हमें पीते सलों का अहसास तक नहीं होने दिया है, और हम ये भूल गएं, अमा, कि अब ये बहुत बड़े हो गए हैं, इतने बड़े हो गएं, इतने बड़े हो गएं, कि अब हम इने घलत रास्ते पर जाने से, रोख भी नहीं सकते, और देखो, अमा, पेंकी की बाद में कितनी सच्चाई है, कि हम जिन पर अपना अधिकार दिखा रहे हैं, हम उनके कुछ नहीं लगते हैं, हम उनके कुछ नहीं लगते हैं, हम उनके कुछ नहीं लगते हैं, हम उनके लिए पराए हैं, हम उनके लिए पराए हैं, हम उनके लिए पराए हैं, तो नहीं बेटे, नहीं ए इस सबत कह बेटे ये नमक राम तेरे लिए पराई हो गई तो हो जाने दे फ़र मुझे पराई मच समझ बेटे मैं ग Member Norai नहीं हूँ मैं तेरी माँ हूँ मैं तेरी माँ हूँ मैं तेरे माँ हूँ तुम्हें हमारी कसम, इस चाम को अपने इन हसीन होटों से लगा के सिर्फ एक बार जूठा कर दो, प्लीज कहा ना, मैं यह नहीं पिऊंगी, तुम तुम जया, डिनर के लिए लाई हो ना, हाँ हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं, मगर डिनर से पहले थोड़ी सिक्थ हो जाए, ताकि भूख और बढ़ जाए, तभी तो डिनर खाने का असली मजा आएगा, दोस्ती का गलत साइदा मत हुसन की अबादत करना ही तो शराफत कहलाती है, जाने मुन, मुन्ना, तुम्हारे इरादे अच्छे नहीं है, भाग कर कहा जाओगी, दर्वाजा दोनों तरफ से बंद है, और फिर ये शेर भी तो हमारी चौकीदारी कह रहा है, भाग के बाद, एक कदम भी आके बढ़ाए तो तुम्हें शाब मैं जा दूँगी, अगर तुम्हें गला खराब करने का इतना ही शाक है, तो हमें कोई एतराज नहीं, ये बात तुम्हें अच्छी तरह से मालुम है, ये होटेल, इस शहर के सबसे शरीफ आदमी, ठंठन त के बेटे मुन्ना तेवारी का है, यहां का हर नौकर हमारा खुलाम है, वक्त भी हमारा खुलाम है, और तुम भी हमारा खुलाम है, यहीं तुम झाहिए अपर 10 तो की है हमारा खुलाम हमारा आपको अतिका आपकहई था खुलाम है पूलाम का जुलाम है, जबो उती तुम allá हमारा खुती युलाचान है सामान बहुत ज़्यादा है भई, कमरे तक पहुचा नहीं थोड़ी मदद कर देंगे बाबु साब कहा बात कर रहे हो आप, आप हमरे शहर में महमान हो, थोड़ी क्या पूरी मदद कर देते हैं, चलो आप कोई नहीं आएगा यहाँ कर दो कर दो कर दो आप जएगाँ क्या पंकी क्या पंकी मेरी बेहन की इज़त पे हाट डालने से पहले एक बार भी अपनी मौत के बार में नहीं सोजा कमीने हराम जादे मौत तो तेरी आईए साले जाल फट जिस हाथ से तुने मेरी बेहन की इज़त लूटने के कोशिश की वो हाथ मैंने इसलिए तोड़ा है कि आएंदा तो कभी ऐसी गंदी हरकत करने के हिम्मत ना कर सके जाले ब्रह्मन पे हाथ हुथा के तुने शनी की मात अशा को बुलाया है साले ठन ठन तिवारी का बेटा मुन्ना तिवारी किसी के साथ अपना इसा बाकी नहीं रखता हाँ अभी तुमारा सिस्टर का शादी तो हो गया तुमारा परिक्षा भी खतम हो गया तो वड़ी अभी बताओ आगे क्या करने का सोचा है अंकल भाईया की इच्छा है कि मा येस के एक्जाम दूँ और कलेक्टर बनो अड़े वड़ी में तुमारी इच्छा के बाड़े में जानना चाहता हूँ तुमारे वो फटीचे रिक्षा वाले की नहीं जो पंदरा साल से सडक का उपड़ अपना रिक्षा के साथ में कोलू के बैल की तड़ा गोल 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 गूमता है नहीं अंकल नहीं ऐसा मत कहिए भाईया ने मुझे पढ़ाया है और पाल पोसकर एक अच्छा इंसान बनाया है अड़े वड़ी क्या बकवास करता है तुम। तुम्हारे भाईया ने तुमको पाल पोसकर इंसान बनाया है तो अपना बेबी को क्या मैंने पाल पोसकर जानवर बनाया है ऐसी बात नहीं अंकल आप मुझे गलत समझ रहे हैं गलत नहीं बिलकुल सही समझता है आज के जमाने में कलेक्टर का वेल्यू क्या है, दो-तीन हजार रुपे से ज़्यादा पगार सरकार नहीं देता उसको, जबके मैं अपना आफिस का मैनेजर को पांच हजार रुपया महिना देता हूँ, देते होंगे आप, लेकिन मुझे अपने भईया का सपना पूरा करना ह चाहे तंखा कम मिले सुनो रवी, आच सोसैटी में उसी की इज़त है जिसके पास ढूलत है अरे वावावावाववाववाव शाबाज बेटा शाबाज अरे देखा रवी बेटा, मेरा गाटर को तुमसे जादा अकल है अरे बाबा, हम तुम्हारे भले के लिए बोलता है हमारा धन्दा का अंदर हाथ बटाओ उसको समालो और अपना फ्यूचर ब्राइट करो कोई भी कदम उठाने से पहले मुझे भाईया से पूछना होगा शट अप, जब भी तुमने मेरा छोकडी को पटाया उसके साथ गुल्चडे उड़ा है वड़ी तभी तुमने जाके अपने भाईया को पूछा था क्या जो आज जाके पूछेगा देखो रवी, मैंने अपना छोकडी को इसलिए जनम नहीं दिया कि वो हज़ार दो हज़ार की नौकरी करने वाले के साथ छादी बनावे और उस अंधेरी गली के तूटे फूटे मकान के अंदर हाय हाय करते वे दम तोड़ देवे वड़ी जिदर तुम बनने की सोचता है रवी, डैरी के बातों पर थोड़ा सा गौर करो वे तुम्हें करोड़ का मालिक बनाना चाहते हैं अरे बेता, अरे मैं तो इसको जीरो से हीरो बनाना चाहता हूँ मगर ये बेखकल डबल जीरो बनने को सोचता है देखो रवी, आज तुमको फैसला करना ही होगा एक तरफ तुम्हारी गरीबी, तुम्हारी भुकमरी, तुम्हारा वो फाटीचे डिखसे वाला भाई और तुम्हारा वो महला, अरे जिदर इन्सान किरे मकोनों की तरह पैदा होकर शाला गुन्नामी के अंधेरे में मर जाता है यानि तुम्हारा सपना और दूसरी तरफ मैं मेरा हिज़त और ये ये मेरा पेटी मेरा करोलो का प्रापरटी या दे के हंड्रेड पर्सें सक्चाई रभी बेटा बोलो इन दोनों मेंसे तुमको क्या चाहिए डिसाइड करो फाइडल खन लाज अभी देख बबुआ देख हम तरे सब किताब लेके आ रहे हैं कलक्टर बने का सब किताब है अमा चाहे तो लिस्स मिला ले हमरा रभी कावा तेरे चुप का है का परशानी बोल देख जब तो तरे भाई जिन्दा है न तुझे मन मानने के कोई जरूवत नहीं बोल का बात है इससे क्या मुझसे पूछ ये कहता है मैं कलक्टर नहीं बनूँगा अरे का ये बात सच है हाँ भाईया मुझे आप कलक्टर बनने की कोई जरूद नहीं क्योंकि मुझे बहुत ही बड़ी कंपनी में मैनेजर की नौकरी मिल गई है और दस हजार रुपे तंखा भी मिलेगी माना भाई माना कि टनखा और पैसा कम मिलता होगा लेकिन सरकारी अफसर होने के नाते समाज में उसकी मान मर्यादा इजज़त बहुत होती है नहीं भाईया, आज की दुनिया में उसी कि इजट है जिसके बाद पैसा है दौलत है, इसलिए आप मेरी तरक्की के रास्ते में रुकावट मत बनिये, क्योंकि आप समय के साथ नहीं, उसके काफी पीछे दोड रहे हैं, और मैं, मैं समय से काफी आगे निकलना चाहता हूं, अगर ऐसा नहीं होता, तो पिछले पंदरा सालों से आप रिक्षा नहीं घिचरे होते हैं, चुप हो जा बेमान, चुप हो जा, आपने इस भाई को उल्टा सिधा जबाब मत दे, जिसने तरी आउकाद बनाई है, अगर इसने भी तेरी तरह अपना ही स्वार देखा होता, अगर अपने ही सुप के बारे में सोचा होता, तो आज तू कालेश में नहीं, किसी होटल में जूट है बरतन साफ कर रहा होता, या किसी फूट पर लोगों के जूटों को पालिश कर रहा होता, और अपनी फूटी किसमत पर रो रहा होता, ठेरो मा ठेरो, कलेक्टर नाम के छूटे सपने को जिंदा रखने के लिए मुझे बार बार समझाने की कोशिश मत करो मैंने फैसला कर लिया है कि मैं कल से नौकरी बढ़ जाओंगा शायद आप लगों को मालूम नहीं दस हज़ार रुपे मिलने के लावा मुझे रहने के लिए शांदार पंगला कार नौकर चाकर सब कुछ मिलेगा आप ही बताए भईया क्या मैं इतना बड़ा मौका गवादू अरे हम कहां मना करते हैं भाई तुम नौकरी करना चाहते हो करो जरू करो लेकिन घर छोगे बंगले उंगले मज़ा भईया ने जाने दे इसे रोकता क्यों है खुदकर्ज अब तुछे बंगले के ऐशो राम के आके इस मामुली घर की जमीन पर नीम कैसी आएगी जा चला जा अब इस घर को तेरी गंदी परच्छाए की भी जरूरत नहीं नहीं अमा नहीं जरूरत है हमको हमारे भाई की जरूरत है अमा यह यहां से कहीं नहीं जाएगा पत्थर पे क्यों अपना सर पटक रहा है बिल्लू हर योग में राम को लक्षमन जैसा भाई नहीं मिलता अपना अपना भाग है आमा अपना अपना भाग है देख रभी बच्पन से लिकर आज तक हम लोग इसी छट के नीचे हर सुक दुख में साथ साथ रहे हैं तो मरते दम तक क्यों नहीं रह सकते भाईया आप मुझे गलत समझ रहे हैं भाईया मैंने का मना किया है लेकिन जो मेरी तक्दीर बना रहे हैं उन्हें मेरा यहां ने ना पसंद नहीं वो कौन होते हैं हमारे भाई को रोकने वाले मैं मैं उनकी एकलती लड़की से शादी कर रहा हूँ शादी? तेरी शादी? लेकिन कब है? इसी मैने की अठाइस तारिक को अरे बापरे इतनी जल्दी अम्मा महले वालों को रिष्टतावा को नियोता देना इतनी सारी तयारियां करनी है लेकिन तु घवरा मत बबवा हम तेरी बारात बहुत धूमधाम के साथ निकालेंगे कौन सी बारत भाईया? और कौन से बारती? मेरी शादी किसी धरमशाला में नहीं फाइस्टार होटल में होगी और आप जिन गरीब बस्ती वालों और दो कोडी के महले वालों की बात कर रहे हैं उनकी उकाती क्या है वो जो मेरी शादी में आए? तेरा ये भाई भी तो गरीब है इसका मतलब है ये भी तरी शादी में नहीं जाएगा नहीं मा मेरा मतलब भाईया से नहीं था अगर ये शादी में आ गए और किसी ने इनने पहचान लिया कि मेरा बड़ा भाई एक रिक्षे वाला है तो मेरी बेज़र्दी हो जाईगी ना मा रभी अनूर अगर इसने एक रिक्षे वाले को रिक्षा वाला क्या भी दिया तो कौन सा अनर्थ हो गया देख भाईया तू डेर मत अपने इस रिक्षा वाले भाई पे पूरा भरोसा रख ये जिन्दी में कभी भी तरी हिसत पोई बट्टा नहीं आने देगा अरे भाण में जाए इसकी इंसन और उपर से जाए ये देख लिया आस्तित के साव को पालने का नतीज़ गल्ती तो मेरे भी है मैंने इस पैदा हो नहीं इसका गला क्यों देखो इट्टिया अमा ये तुमने क्या क्या है? ये तुमने क्या किया है है हमारी करनी में कुछ कमी रह गई थी हमी घलत है अम्मा हाँ जिन्दगी की जोड़ बाकी में हम सही कुछ भूल हो गए वरना जो कुछ सोचा था वो सब इस तरह से तहसनास नहीं होता इस तरह से तहसनास नहीं होता अम्मा अम्मा है, बुरा मतमानना, जो हो गया उसे भूल जा, लेकिन हमरी एक आखरी बात मान ले, हम हाथ जोड़के बिंती करते हैं, देख भाईया, बहु घर की लक्षमी होती है, इसलिए शादी के बाद उसका साथ दिनों तक इस घर में रहना बहुत जरूरी है, नहीं तो मुहल अले में हमरे नाग कट जाएजी भाईया, लेकिन वेकिन कुछ नहीं, देख, हम जानते हैं को बड़े बाब की बीटी है, लेकिन तू किसी चीज की चंता मत कर, हम उसको इस घर में किसी बात की कमी नहीं होने देंगे, हम तो बचन देते हैं भाई, बबुआ, हम तो बचन बिल्लू, क्या सोच रहे हो, रवी को जो तुमने बचन दिया है, वो अकेले तुमें ही निभाना पड़ेगा, हाँ बिल्लू, बहु बड़े घर की बेटी है, उसके सारे आशो आराम का बंदुबद तुमें ही करना पड़ेगा, और उसके लिए तुमें धेर सारे पैसे च सोचो, सारी जिंदगी तुम अकेले ही लड़े हो, जीते हो, तो क्या इस बार तुम हार जाओगे? नहीं, नहीं, हम नहीं हारेंगे, रवी को दिया हो बचन हम जरूर निभाएंगे, हम इस घर को बेच देंगे, लेकिन बहु को शिकायत को को मौका नहीं देंगे करेंगे लाए मा में के लिए लूंच में लूजे También के लिएका लंटे हुआ। जो ले, देख लूँगा, देख लूँगा बिल्लू, बिल्लू, ये गुंडे, ये गुंडे तुछे क्यों मार रहे थे, उनके साथ क्या दुश्मनी थी तरी कुछ नहीं, अम्मा, ये समय ये सब कहने सुने का नहीं है, सवेरे बहु आ रहे न, अम्मा, उसके लिए सब इन्साम करना है, चलो, आओ, आओ, आओ लो भाबी, गरमा गरम खाना खालो, किसे ले जाओ, मैं तेल का खाना नहीं खाती ऐसा मत कहो निशा, जो इनसान तुमें खुश रखने के लिए, ये सब सुवधाय जुटा सकता है, वो जेजभल आपनी बहु को तेल का खाना कैसे खिलाएगा, ये तेल से नहीं, असली घी से बना है, मिस आशा, हम दोनों के बीच में बोलने के लिए, तुम्हें किसने कहा जल्दी हमना, अरे बस बस विशा, ये क्या कर रही हो, इतना कॉन खाएगा, अफो, अबे तो सिर्फ तीन ही आइटम्स चाले है, इतना सारा तुम्हारे लिए ही तुम्हारे लिए ही तुमंगाया है, ये कॉन खाएगा, ये देखो, भूले शिकन, सिंप्ली टेस्टी, जस टेस्टी, इस वांडरफुल, है ना, मजा आया ना, बिल्लू, बिल्लू, आजा बिटे, खाना खाले, खाना खाले, खास तेरे लिए मैने खिचुडी बनाई है, अरे नहीं हम, जितने इच्छा हो खाले, आज खाने आज कुछ मन नहीं करना है, रवी, बोलो, तुम्हारे बड़े भाईया खिचुडी खाने से मना कर रहे है, और हमारे पास तो कितना सारा चाइनीज खाना पड़ा हुआ है, एक काम करते हैं, ये खाना भाईया को दे देते हैं, भाईया खा भी लेंगे और आज उनका टैस्ट बे बदल जाएगा, कैसी बातें कर रही हो तुम, श छोटे भाईय और भाईया का जूटा खाना बड़े भाईया खाएं, ये रिवास तुमारे घर में चलता होगा, हमारे घर में नहीं तुम अच्छी तरह जानते हो, मैं किस फैमिली को बिलॉंग करते हूँ, दुबारा मेरी निसल्ट करनी की कोशिश मत करना ओके, ओके, कोई तुमारी निसल्ट नी कर रहा, समझा रहा हो में तुम्हें, प्लीज, बैच जाओ खाना खाओ मैं खाना नहीं खाओंगी, नहीं खाओंगी, नहीं खाओंगी बेकार की बाते मत करो निशाब, मैं कहता हूँ, प्लीज, प्लीज खाना खा लो छोटी-छोटी बातों में इतना टेंशन क्यों क्रेट करती हो तुम, प्लीज बैच जाओ मैंने कहा न मैं नहीं खाओंगी, बिल्कुल नहीं खाओंगी अरे रवी, ए रवी जी भाया अरे का बात है, बहु का नाराज का है कर रहा है ने भाया, ऐसी कोई बात नहीं अरे बात है कैसे नहीं देख, नई बहु ए घर में पहली बार आई है उसे किस चीज की कमी है हमें पता हम उसकी कमी पूरी कर देंगे लेकिन तू बहु का ध्यान रख भाई रहने दीची किसी को मेरा ध्यान रखने की कोई ज़रूरत नहीं आपकी बहु खाते पीते घर से आई है उसे किसी भी चीज की कोई कमी नहीं वैसे आप जूटी हमदर्दी तो ऐसे जता रहे हैं, जैसे आपने अपनी बहु को महल में लाकर रख दिया हो, एक ही कमरे में टीवी, फ्रीज, डबल बेट, डाइनी जबल कुर्सिया, सारी दुनिया भर का सावान लाकर रख दिया है, आइए, आइए, अंदर आकर अपनी के आखों से देखिए, ये कमरा नहीं, कबुतर खाना लगता है, कबुतर खाना, यहां तो आदमी का दम घुट जाएगा, वो बिना मारे मर जाएगा, पता नहीं, मेरे बाकी के तिन दिन यहां कैसे कटेंगे, चलिए, ओहो ममी, मेरे मना करने के बाद भी, आप किचिन में क्य और वैसे भी इस घर में नौकरों की कोई कमी है क्या, नहीं बेटे, मगर तू तो माई के जा रही थी, फिर कीचन में क्यों आई, वेकार में तेरे कपड़े खराब हो जाएगे, हो जाने दो ममी, और हाँ, मेरे होते हुए, आप घर का कोई काम नहीं करेंगी, अच्छा बा मा, मा, अरे जोती, कैसी है बेटी, घर में सब ठीक ठाक तो है, ये किसके कपड़े दो रही हो मा, वो हुआ ही है कि पिंकी आज खाना बनाने में लगा, जाए को ढखने की किसलिए कोशिश कर रही हो मा, ये नाटी भावी की है, मगर तुम क्यों दो रही हो, बेटी, पिंकी सर्फ में भिगो के गई थी, मैंने सूचे खाली दिमाग शैतान का घर होता है, सो कपड़े ही धो डालू, इसका मतलब है कि पिछले चार दिनों से तुम और पिंकी भावी के कपड़े धो रही हो, तो क्या हुआ, अगर मैं ये पिंकी बहु के कपड़े धो देते हैं, तो क छोटी छोटी बातों पर तुम मा से जुबान लड़ा सकती है, लेकिन खलत काम के लिए अपनी भावी को मना नहीं कर सकती, किदर है भावी, कमरे में है, भावी, बैटी, मेरी बात दोसुं, इपना वुसा अच्छा नहीं, तुम चुप रहो हो मा, भावी, गलाप हड़कर आदत नहीं मुझे, तो आदत डालो, घर ग्रहिस्ती के जो अच्छे काम तुमने अपने पिता की घर पर नहीं किये, उन्हें पती की घर पर करो, जिन मर्या दांग को तुमने माई के में नहीं सीखा, उन अपने ससुराल में सीखो, उनका पालन करो, किस अधिकार से ये सब भाई बहनों पर जताओ, मुझ पर नहीं जोती, मैं किसी कीमत पर अपने कपड़े नहीं धोँगी, नहीं धोँगी, नहीं धोँगी, तो भे अपने कपड़े धोने पड़ेंगे, धोने पड़ेंगे, धोने पड़ेंगे, धोने पड़ेंगे, डोने पड़ेंगे, डोने मैं भी अपने अरब पती ससुर की गलौती बहू हूँ, वगर इसका ये मतलब नहीं कि मैं अपने सास से उत्रन कपड़े दुलबाऊ, उनका अपनी नौकरानी बनाऊ, उनकी बेज दती करूँ अरे, जोती, ये जोती अजी बया का बात है रहे, कहें चिला रही है मैं कहा चिला रही हूँ भीया, अब आप ही बताओ, भाबी के उत्रन कपड़े मा क्यू धोईगी, ये कहा करेवाद है अच्छा बाबा, पिंकी धोलिया करेगी है, पिंकी चलो ठैर पिंकी, नहीं भीया, जोती ठीक कह रही है, ये गलत बात है निशा, ये सब क्या हो रहा है, मैं भाईया के सथ आदे घंटे के लिए घर से भार क्या चला गया, तुमने तो सारे घर को अपने सर पर उठा लिया घंटे दो घंटे चुप नहीं रह सकती थी तुम, क्यो मा से कपड़े धुलवाई तुमने बहुत कह लिया तुमने, मिस्टर दवी, वैसे ही मैं इस घटिया घर में आने के लिए कते ही तयार नहीं थी, तुम्हे ने मेरी खुशा मत की, मेरे हाथ जोड़े, कि निशा डार्ली, एक हप्ते के लिए हमारी घर चली चलो, नहीं तो महले में हमारी नाग कट जाएगी, ह इन गिले कपड़ों को भी अपने साथ में दी जाओ, अरे जोती हो, तुम क्या बोल रहे हो, हाँ, बहु, देखो हम तुम्हारे बड़े भाई के समान हैं, तुम अगर इस घर से चली गई, तो हम दुनिया मूँ दिखाने काबिल नहीं रहेंगे, हमारी इज़त मिट्टी म क्यों लग गया था, बोलो, तुम जूट बोल रहे हो, भाई, मैंने तुम्हारी कोई बेज़ती नहीं की, बलकि तुमने ही मा की बेज़ती की है, एक तो चोरी और उपर से सीना जोरी, सुन लिया, सुन लिया आपने, क्या सुन लिया, चुप हो जा जोती, चुप हो जा, त तुम्हें हमारे घर के मामनें में बोले की क्या जरूत है, हमने तुम्हारी शादी कर दी, अब तुम्हारा इस घर से क्या लेने देना, जा जाकर अपना घर समालो, हम अपना घर समालनेंगे, जा. सही कहा अपने भाया, एकडम सही कहा, मुझसे खल्ती हो गई, मैं भूली गई थी, कि मेरा इस घर से कन्या दान हुआ है, और इस दुन्या में दान दी हुई चीज की कोई किमत नहीं होती, उसका कोई अधिकार नहीं होता भाया, उसका कोई अधिकार नहीं होता, हैर जोती, कह जा रही है, वही जहां मेरे अपने है माँ इस घर की सुक शांती में आग लगा कर तुम्हारे दिल को शांती मिल गई अपनी आवास को काबू में रखो मिस्टर, अब तुम और मुशे बेवज़त करने की कोशिश मत करो, मैं इसी वक्त इस घर से जा रही हूँ, अपनी भलाई चाहते हो तो आओ मेरे पिछे मेरे भाई, तेरे आगे बहुत लंबी जिन्दगी पड़ी है, हम लोगों के लिए खामों का तु अपनी शादिशुदा जिन्दगी में जहर मत खो, देख, अपनी ग्रिश्ती जाकर संभाद, बहु के साथ प्यार से रहना, चाह, आओ बिल्लू, तुम समझने की कोशिश करो, यह हर घर की कहानी होती है, किसी घर में कम, किसी घर में ज़्यादा कहास सुनी सो होती ही रहती है जो बीद किया सो बीद किया, उसे सोचने से क्या फाइदा, जो लोग रास्ता भूल जाते हैं, वो वक्त की ठोकरे खाने के बाद सीधे रास्ते आ जाते हैं चलो मेरे साथ, कहाँ, घर से बाहर, थोड़ा हवा पानी बदलेगा, तो मन का बोज भी हलका होगा, नहीं आशा कहीं जाने का हमारा मन नहीं करता, अरे कैसे नहीं करता, देखो, मैं इतनी बदसुरत नहीं कि तुम पर लोग हसेंगे, चलो उठो, चलो, आशा हमारी बात तो स अचिस लाक रुपए लोन मिल जाएगा, मैं तुम्हारे भईया से तुम्हारा हाथ मांग लूँगा, फैक्टरी तो लगती ही रहेगी, पहले तुम इससे शादी तो कर लो, यहीं तो समस्य है, पिंकी, तुम मेरे ममी पापा को नहीं जानती, वो दहेच के बहुत लालची है, लेकिन, लेकिन भी यह दहेच कहां से देंगे, डालिंग, हर बीमारी का इलाज हमारे पास है, अरे आखिर तुमने अपने अनिल को समझ क्या रखा है, क्या मतलब, मतलब यह पिंकी, तुम तो जानती हो कि मेरे चोटा मोटा करवार तो चली रहा है, और पिछले तीन साल मैंने करीब 70-80 हजार रुपए बैंक में जम्मा करके रखे हैं, वोही रुपिया मैं तुम्हारे बिल्लु भहिया को दे दूँगा, और तुम्हारे भहिया वही रुपिया हमारी शादी मेरे माबाब کو देहज में दे देंगे, डुमा, फिट, और हमारी शादी बना किसी ज जाकते शुरू नहीं हो जाती, यह दुना का शादी नहीं कर सकता। उनों दिली गए हैं. What? Mommy, Daddy gone. Very good. Hey! Thoڑी सी शरम तो करो, बेश शरम. Oh! अरे जिसने की शरम उसके फुटे करम! You know darling, there is no censor between husband and wife. Understand darling? Haan, haan, समझ गई. तो हमेशा जान बूच कर तॉले के बिना बातरूमें गुस जाते हो. बहुत बुरी आदत हो गई है तुमारी. क्यों इतनी शरारत करते हूं मेरे साथ? My sweet darling, अभी तक शरारत की main picture ही कहा शुरू हुई है. अभी तो मैंने उसका एक छोटा सा trailer पेश किया है. याने के नमूना. सबसे पहले audience को title दिखाये जाएंगे. उसके बाद film का पहला scene. बाद में hero in romance, dialogue बाजी, उसके बाद interval. और उसके बाद climax में हम दोनों के close to close जबर्दस fight. अच्छा. उसके बाद क्या होगा? नहीं मालो, मैं बताता हूं. उसके बाद happy ending with a crying sound. Crying sound? Yes, crying sound. ये लो तॉलिया, आजकर तुम बहुत बेकार की बाते करने लगे हो. अरे ये बाते बेकार की नहीं, इंतजार की हैं, इकरार की हैं, मीठे मीठे प्यार की हैं. अरे मोरी फुल सुंगी. ये क्या हो रहा है? वही जो होना चाहिए, darling. Come on. ये क्या हो, तुमने मुझे कीला कर दिया. ये उननी स्रिल की फिल्म में डालूँ. आगे आगे देखो, होता है क्या? प्यार करेंगे, अभी करेंगे. यहां करेंगे, वहां करेंगे, प्यार करेंगे. अभी करेंगे, यहां करेंगे, वहां करेंगे. अरे अपने दिल की रानी को हम प्यार करेंगे. मूड में आओ, होस में आओ, कमर हिलाओ, अर जुमगाओ अपनी जोती रानी को हम प्यार करेंगे आप प्यार करेंगे, अभी करेंगे, यहां करेंगे, वहां करेंगे अपने दिल की रानी को हम प्यार करेंगे करें पहले हमों सेर कराओ, पकी लाओ, ताज दिखाओ, चौ बेदी की चांच खिलाओ, पांडेदी का पांच खिलाओ, फिर हम, फिर हम शायद सोचेंगे कुछ बहुत दरेंगे, सब तक मीरे पात नाओ, पीवा करके मीवा खाओ, फिर हम जो चांच खिलाओ, वो तरिकार करेंगे, वो तरिकार करेंगे करेंगे हमादी चांच झमें, पांच खिलाओ, फिर हम में, वोonton! हम में आपना चांच खिलाओ, ओना जो Чांच खिलाओ, फिलाओ, पिलाओ, तक के मीवा करके अढस्सिया क्ली की चांच वुलिए अरे चाट फिलाई पान खिलाया। दिन भर तुम को भूब भूमाया। चाट की लाई पान की लाया दिन भर तुम को भूब घुमाया आ चुन-चुन कल्यां से जु पिछाई फिर भी पत्नी पात न आई राम तुम में आऊ शोश में आओ राम दु तुम अपनी दिल के राजा को हम प्यार करेंगे प्यार करेंगे, अभी करेंगे, यहां करेंगे, वहां करेंगे, अपने दिल पर जानी को हम प्यार करेंगे अपने दिल पर जानी को हम प्यार करेंगे, हम प्यार करेंगे, हम प्यार करेंगे अरे भाईयाब, अरे विजय, प्रणाम भाईया, अरे खुश रो, खुश रो, हम तुमारे घर जा रहे थे, अच्छा वह तुम्हें वह रास्ते में मिल गए, भई तुम्हें उसे कुछ जरूरी बातें करने हैं, हाँ हाँ बताए न, अरे जो, अरे यह गाड़ी में चुप-चाप क्यों बैठी हुई है, अरे जोती, भईया सामने खड़े, अभी तक प्रणाम ने किया, ये सोशल फिल्म में सस्पेंस चल रहा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं समझाता हूँ, दरसल जोती को मैंने डाट के घर से बाहर निकाल दिया था, इसलिए अब तक मुझसे नाराज है, क्यों ज बाट है भईया, लेकिन लड़का कौन है, लड़का बहुत अच्छा है, हम दो उसे पसंद कर लिया है, लेकिन उसके सामने एक समस्या है, वो अपनी नई फैक्टरी के लिए बैंक से करजा लेना चाहता है, आरे डन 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 डन, ये तो मेरे लिए बायाट का खेले, ये आज से हमारा लला अनिल आपका हुआ और आपकी पिंकी हमारी बहुरानी, जी आपकी बड़ी महरवानी, ठैंक्यू चाची, अगर आप आग्या दें तो पंडित से मिलके हम शादी के मुहरत निकलवा ले, ठैरिये साब, ठैरिये, पहले हमारा लला, ये अब मेरा मतलब है क घर समालने लाइक तो हो जाए, क्यों लला लाइक हमारा, हाँ, चार पैसे कमाए, अपने पैरों पे खड़े हो जाए, शादी ब्याद का अनन तब ही तो आएगा, अरे चाची, समझदार को इशारा काफी होता है, मैं अनिल से उसकी फैक्टरी के बारे में बात कर लूँग और सरकार से लों तो मिली जाएगा, मिली जाएगा, हाँ, बस यू समझ लिजे चाची, कि उसकी फैक्टरी लग गई, डन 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 डन, हाँ, अच्छा और कुछ जो कुछ भी बतलब के कहना सुनना हो, वो कैसे सुन लेंगे, अजी आप से क्या कहना और क्या सुनना, अपने लला के बापू, वैसे आजकल मामुली आदमी भी 20-25 तोले सोना दे ही देता है, वो तो आप दे देंगे, रहे कलर टीवी, फ्रेज, सोफा सेक्ट, वगारा, वगारा, वो तो हर लड़के अपने साथ घर ले जाती है, वो सामान भी आप देंगे, क्यो लला के बापू? बहिया, ये बुड़ों और बुड़िया दुनों बड़े खुसर लगते हैं, अब यहां कर देते हैं, बाद में जो कुछ भी होगा देख लेंगे जी हम आपके मान सम्मान में कोई कमी नहीं होने देंगे, हम हरे हिसाब से तयार है देखिये जी, हम मिया बीवी बड़े सीधे साधे लोग हैं, लेकिन हमारे पड़ों से बड़े ही खराब हैं बहुत ही खराब साथ? हाँ, अगर आपके बहन दहिज में कुछ कम बढ़ती लाई, तो उसे ऐसे ताने देंगे, ऐसे ताने देंगे, कि बिचरी शरम के मारे अपने आप पर मिट्टी का तेल डालकर आग लगा लेगी हाँ, और लोग कहेंगे के सास ने दहिज के लालच में बहु को जला डाला, तो लल्ला की अमा अरे हम उसकी नौबत आने ही नहीं देंगे चाची, हम अपनी पिंकी को ग्यास का चुला देंगे, ना होगा मिट्टी का तेल, और ना लगेगी आग, क्यो भाईया सगाई भले आज हो या कल, लेकिन हमारे लल्ला की शादी तभी होगी भाईया, जब उसकी फैक्टरी शुरू हो जाए, भले दो-तीन साल लग जाए, हाँ बिल्कुल ठीक आए भाब जी अब आग गया दें, हम पंडी जी से सगाई की तारिख पकी करके आपको ख़बर देते हैं देखते देखते तीन साल बीट गए, पिंकी की शादी सर पे आ गई, और पैसो का अभी तक पूरा इंतजाम नहीं हुआ है पैसो का इंतजाम तो हमें ही करना है, किसी भी एक कीमत पर करना है, लेकिन पैसो का इंतजाम कहां से करें, बंदोबस्त कहां से हो, हाँ, एक रास्ता है बेहन की शादी और घर की इजज़त का सवाल है तुझे बेशने की सवा और कोई रास्ता नहीं आए मजपूर हूँ मुझे माफ करना मुझे माफ करना मुझे माफ करना बैट जाज़ू अरे राम छबीले हाँ भासन लिखवा लिए ना काज आके बोलना है हुआ यह गुपताजी से लिखवाया है क्या अबदल भाई बहुत बढ़िया लिखा है नोने परनाब आसान लिखा ना भाई बहुत आसान लिखा है अही तो बोलने बहुत तकलीफ होती है हाँ डैड हाँ बिटवा अरे गॉंग्रेक्षिलेशन्स डैड किस बात का कॉंग्रेशन्स चा लाइसन्स भाई डैड मैंने श्टानी की माधशा को अपनी मठी में कर लिया है पले नहीं पड़ा का कह रहे हो तुम डैड मैंने अपना खुद का बिजनस शुरू कर दिया है खुद का बिजनस वो का है प्राउन शुगर का डैड दस लाग के माल के तीस लाग मिला करेंगे तीस लाग? अरे जीओ मेरे बिटवा तोरी बात तोंके तो हमरी आत्वा प्रसन होई गई अब हम सोचते हैं कि किसी कर्म कांडी के कुवारी कन्या के साथ फोरं तोरा भी आरा चाहिए हैं औरे नहीं ढग, इसकी इतनी क्या जल्दी है? अरे बहुत जल्दी है मरे बिटवा, बहुत जल्दी है हमनी बहुत इच्छा है कि इस वीरान घर को आबाद कर दें एक चांद सी बहुत इस घर में ले आए और उसके बाद तो हम कुद दादा बनाई दो और हम अपने चरित्रवान पोते के साथ खेलते, खेलते, खेलते भले ही स्वर्ग माचे ले जाएं देखा स्वर के नाप पे घंटी भी बज गई हलो, हम ठंठं ठं तीवारी बोल रहा हूं तुम कौन बोल रहे हो, जल्दी बोलो भाई ऐसी भी क्या जल्दी है ठंठं पहले मेरी बात तु अच्छी तरह सुन ले काहे तु मेरे बाप की नोकर हैं का ये मेरा आखरी फोन है तुझको आज के बाद मैं तुझे कहीं भी कभी भी किसी भी वक्त माट डालूगा हलो, हलो कौन था डग? वही जिसने पहली दो मरतबा फोन किया था कहता आपकी बार तुम को जान से माट डालेंगे आरे डोन वरी डग उस साले पे शनी की माध अचा ही है कोई पागल हो गड़ है नहीं नहीं पागल वाकल नहीं है उसकी आवाजों बदले की भवना लगती है कुछ गड़बोले भाई राम शबीले, भाई मीटी के अंसल हम नहीं जाते है कैसे नहीं जाएंगे लाखो रुपे खर्च किये लोग वहाँ आपका इंज़ार कर रही है अरे तो हमका लोगों के लिए अपनी जान दे देखा पंड़ित जी सारी पब्लिक पागलों की चरा आपका इंज़ार कर रही है वो कुछ भी कर है हम नहीं जाते हुआँ हुआ अरे भाई ये ठंठं तिवारी होकर दरते हुआ अरे तो कोई जरूरी है कि ठंठं तिवारी को को ठंद के गोली मारते अरे डोंट वरी डैट मैं आपको यहां से लेके यहां तक कावच यानि के बुलेट पूट जैकेट पहना दूँआ दूँआ आप सीना तान के भाषन देना कोई आपके सीने पर गोली मार दिया तो अरे उसका भी इलाज है डैट आपने टीवी पर फेंटम का पिक्चर देखा तो मैं फेंटम की तरह आपके पूरे मुपे सील का टोपा पेना दूँगा तो फिर हमको दिखाई कहीं से देगा अरे डैड आँख कैसा खुला रखेंगे और कोई आँख में गोली मार के काना कर दिया तो नहीं हम नहीं कर दिया आज मैं तरी कोई बहाने बाजी नहीं सुनने वाली मेरा कहमान और जल्दी आशा से शादी करके अपना घर बसा ले खामोशी से काम नहीं चलेगा बिल्लू इसी वक्त तु मुझे अपने आटो रिक्षा में बिठा कर नहीं बसती ले चाथ तेरे सामने गोपाल पंडित से शादी की तारिक पूछे लेती हूं चटमंगनी पट्व्या इतनी जल्दी भी क्या है मा, दो-चार दिन बात चल चलेंगे तब तक अपना आटो रिक्षा भी ठीक हो गया जागा भाईया जूड बोल रहा है मा हाँ मा, भाईया जिस आटो रिक्षा की बात कर रहे हैं, वो उन्होंने कब का बेच दिया क्या? यह सच है मा, पिंकी की शादी के धहेज में अनिल को मोटर साइकल देने के लिए भाईया ने अपना आटो रिक्षा भी बेच डाला यही नहीं मा, इन्होंने अपने गाउं की जमीन बेच कर मेरी शादी की थी और हाँ, जब निशब अभी साथ दिलों के लिए आई थी तो टीवी, फ्रीश्ट, सोफा, सेट, यह दुनिया भर की चीज़े भाईया अपना गाउं वाला घर बेच कर लाए थे हाँ, हम लोगों का अमरत बिलाकर तुने अकले ही अकले जहर क्यों पिया बेटे मैं मरने के बाद तेरी माँ को क्या ज़ब दोगी भूल क्या ज़ब दोगी कुछ नहीं अम्मा, जो इस दुनिया में नहीं है उसे क्या जवाब देगा लेकिन जो अम्मा हमारे सामने उसे उसे सुखी रखना तो हमारा धर्म है ना और बिल्ली अपने धर्म से कभी मुह नहीं मोड़ेगा निशा, बहुत जल्दी नर्वस हो जाती हो बेटे नौमा महीना चल रहा है, थोड़ी बहुत तकलिफ तो परदाश करनी ही पड़ेगी मा बनने वाली हो ना, लेकिन आंटी, हाँ हाँ, बोलो बेटे घर में आके ले पड़े पड़े, बहुत खबराथ होती है मुझे डोंट वरी, मैं अभी तुम्हारे टेडी से बात करके आती हूँ तेक इट इसी, आच्छी आ गई, डाक्टर नी जी मेरा बेबी कैसा है? निशा किसी है अच्छी है, everything is normal लेकिन डिलिवरी किसमें निशा के पास घर की किसी बड़ी-बुडी का होना बहुत जरूरी है टीकमदास्ची अच्छा बड़ी-बुडी, आइडिया अरे बेटा रवी, तुम्हारी मा और मेरा समंदन से ज़्यादा समझदा लेडी तो इसकल यूग में पैदा ही नहीं हुई भाई हाँ रवी, तुम अपनी मम्मी को ले आओ बात केशे रवी अरे बात-बात कुछ नहीं, बात-बात कुछ नहीं फोरण जाओ, और इज़्जत के साथ मेरा समंदन को अपने घड में ले आओ ठीकी रवी, मैं मा को ले आता हूँ मैं तेरे साथ तेरी ससुराल नहीं जाओंगी रवी चाहे तु मेरी लाख खोशा मत कर ले ऐसा मत का, मा होनी बलवान होती है, मा पर जो होना सा सो हो गया, अब इसमें रवी का क्या दोश है सारा दोश इसी का है, यही मरा अपनी लुगाए का गुलाम बनकर हमें भूल गया और आज अपनी गरश पर मा मा करते हुए आ गया अगर यह सिर्फ अपने सुक का साथ ही है, तो हम क्यों इसके दुख दर्द में हिस्सेदार बने हमरा कहा मानो, और बहु को दिल से माफ कर दो और पपुया के साथ जा हाँ हमा, चलो ना पर मैं तुझे अकेला छोड़ कर कैसे जाओ, तेरे खाने पीने का क्या होगा अरे अम्मा हम ठारे अकेले आदमी कहीं भी खाँ पी लेंगे, तुम कहें चिंदा कर रही हो, जाओ ठीक है, फिर मैं आशा को सब समझा भुजा कर जाओंगी जो बात मैं तुम्हें घर पर नहीं कह सकी, वो कहने यहां लाई हूँ कौन सी बात? मेरा बच्मन तुम्हारे घर में आते जाते जवान हुआ, लेकिन लोगों ने कभी कुछ नहीं बोला, मगर आजकर लोगों ने हम समझ गए, तुम क्या कहना चाहती हो यही ने कि अम्मा को गयवे 5 महीने हो चुके हैं, और इन 5 महीनों में, हमारे अकेले घर में तुम्हारे आने जाने पर तुम्हारे बापी तुमसे नाराज है और यहां तक कि मुहले वालों ने भी तुम पे उंगलियां उठानी शुरू कर दी, हमारी बात मानो आशा जब तक अम्मा घर नहीं आ जाती, तुम हमारे घर आना जाना बंद कर दो कोई तुम पर उंगले उठा है या मैं अच्छा नहीं लगता अगर तुम्हें ये सब अच्छा नहीं लगता, तुम मुझे मेरा अधिकार दे कर लोगों के उठने वाली उंगलिया हमेशा हमेशा के लिए नीची क्यों नहीं करते थे परसों से बहुत जरूरी काम अधुरा पड़ा है एक भार उसे पूरा हो जा रहे दो उसके बाद तुम्हें शिकायत का मौका नहीं मिलेगा पूरी रात होगे आपको खौंखों करते हुए भगवान के लिए आप तो सो जाईए माजी रोकने के बहुत कोशिश करती हूं बभू पर रुकती ही नहीं दो दिन बिमार के पड़ गई जीना हराम कर दिया आपने अगर मेरे यहां रहने से तुम लोगों का जीना हराम होता है तुम्हें यहां से चली जाती हूँ बिल्लू के पास हाँ हाँ जाई अपने लाडले बेटे के पास वो ही तो एक आपका सगा है न ये तो आपके कुछ लगते ही नहीं चीखो मत इस वक्त ये सो रहे हैं सवेर इनसे खूब गले मिलकर चली जाना अरे बेबी किसको जाने को बोलता है नी देखे न डैडी यह हमेशे धंकी देती रहती है मैं यहां से चली जाओंगी अरे इन्हें रोकता कौन है अरे बार में गया डैडी तुमारा ये हिम्मत के हमारे सामने समंदन को उल्टा सीधा बोलो लेकिन भाई साब एक मिनिट समंदन जी अरे थोड़ा शरम करो बेबी सास का दर्जा मां से भी उचा होता है नी इसलिए उसको कभी बुरा नहीं बोलो सेवा करो उसकी आशिडवाद लो उसका अब छोड़िये भी भाई साब अरे भई कैसे छोड़ूं मेरे को मालूम है समंदन जी के हिंदुस्तानी सास तो दुनिया का सबसे अच्छा सास होता है कभी गलत नहीं करता कभी गलत नहीं बोलता सारा गलती सारा बदमाशी तो बहु लोगी करता है समंदन जी फिर भी मेरा बेबी ने आपको जो तकलीफ दिया उसके लिए मैं आप से बहुत-बहुत माफि मांगता हूँ क्यों शर्मिंदा कर रहे हैं भाई साब जहां चार बरतन होते हैं वहां आवास तो होगी ही थैंक्यू थैंक्यू वेडी मच्च अरे बेवकु छोकडी मेरा घर मेरा ही नाग कटाती है जड़ा सावी अकल नहीं है चल समंदन जी को आराम करने दे अरे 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 अकल के पीछे लाठी लेकर काई को दौरता है बेबी लेकिन मैंने कुछ नहीं किया ड़ी अरे बाबा मेरे को समझ दे की कोशिश करो नी अरे आज के जमाने में 1500 की नौकरानी भले ही मिल जाए मगल कोई नौकरानी उतना काम नहीं करेगी जितना अकेली ये कमभखत बुरिया करती है ये तो सही है ड़ी अरे फिर तेड़े बच्चे का गूमूद भी कितना प्यार से उठाती है वो तो कौन सी महरबानी करती है ये तो हर एक दादी करती है अरे बाबा अरे बाबा लेकिन अगर कहीं वो ये बंगला छोड़कर उस मकान में चली गई साहीं तो फिर मैं उस मकान को बेचूँगा कैसे लेकिन ड़ी आप उस मकान को बेचना क्यों चाहते हैं अरे बाबा वो इसलिए जैसा वो मकान उसके बाप दादा को दहेग में मिला हुए आप बिल्कुल सही कह रहे है ड़ी अभी अक्कल का बात क्या ना बेबी अरे बाबा वो प्रापर्टी दो लाग से कम का क्या हुए लेकिन ड़ी तबी उसे बेशनी के लिए तयार नहीं होंगे वो अपने भईया को बहुत प्यार करते हैं अरे वो सब तुम मेरे उपड छोड़ो पस इस कमबखत बुड़िया को दो-चार दिन खुब मसका पालिस लगा कर समालो बोतल का अंदर किसको केसा उतारना है ये मेरे को अच्छी तड़ा आता है तीकम दास कुंदन दास मीड चंदानी का चलाया गया तीड कभी खाली नहीं जाता है हमेशा सही निशाने पर ही लगता है भाया अरे रवी आओ बहु आओ जीती रहो कैसी हो अच्छी हूँ मुन्हा को साथ नहीं लाई नहीं मम्मी के पास है क्या करें वो दादी को छोड़ता ही नहीं अच्छा देखो क्या संजोग है कि हम आ रहे से तुम्हारे घर अम्मा को लाने के लिए और तुम लो खुद ही है आ आगए इस वक्त तो पैसे नहीं है हमारे पास बहु लेकिन कोई बात नहीं हम कहीं से इंतिजाम कर देंगे कितना ना ना इतना बड़ा मकान बेकार में खाली पड़ा हुआ है आपको यहीं परेशाने उठाने की क्या जूरत है इससे बेशकर हम अपने नई फैक्टरी का काम शुरू कर सब्सक्राइब क्या कहा इस घर को बेचोगे इसमें बुराई क्या है इस मकान के तो ढाई तीन लाख अराम से मिल जाएंगी जिससे आपके छोटे भाई की मुसीबत भी दूर हो जाएगी नहीं रवी नहीं नेशा ऐसा मत करो पुर्खों की अमानत का सौदा मत करो ये घर तो हमारे सुक दुख के आखरी निशानी ही बहू ऐसा मत करो नहीं भाईया मेरा मतलब ये मतलब मतलब क्या लगा रखा है देखो इस वक्त हमें सिर्फ पैसो की जरूरत है तुम्हारे सकते हैं हर पर दुख सुख बाटे अपने एक ही रस्ता एक ही मंदल एक ही सब के सपने एक जनम क्या जनम जनम तक साथ रही हम सारे एक दूजे का प्यार हमेशा मन में रहे हमारे मन में रहे हमारे ये जो घर मोल है दिल भी जैसी हाँ है हुआ है झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर देखो देखो इधो देखो मुन्ना मामी को देखो हाँ शो अरे बेबी हाँ डड़ी अरे वाँ वाँ मेरे प्यारे एक लाते मुन्ने राजा का फोटो निकालता है अरे तु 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 फोटो खिचाओ हां मजा लेओ अरे बेबी लेकिन पहले ये तो बताओ के उस मकान का चाबी लाया के नहीं? हाँ डैडी मिलेकर आई हूँ शाबाश! बेरी गुड बेरी गुड बहुत अच्छा किया अभी उस मकान को मैं लाख दो लाख में फॉरन बेज डालता हूँ ना रहेगा बास ना बजेगी बास शुड़ी मगर डैडी अगर चाबी हमारे हाथ में है तो फिर मकान बेशने के जल्दी क्या है? है बिबी है अरे तुम समझता क्यों नहीं? जैसा साली लाइफ का कोई भडोसा नहीं वैसा साला गरीब लोगों का भी कोई भडोसा नहीं अरे बेबी, वैसा ही तुम्हारा हस्बंड रवी है, उसका भी कोई भडोसा नहीं, और उपर से साला वो एक नमबर का उल्लू है उल्लू आप बिल्कुल सही कह रहे है डदी तभी तो बेबी मैंने ये भंगला, ये प्रापर्टी, टोटल बैंक बैलेंस, पाई-पाई का हिसाब ये सब तेरे नाम कर दिया है मैं जानती हूँ डैडी देखो बेबी, अड़े, आज तो मैं जिन्दा हूँ, कहीं गल्ती से, कल सुबू मानिंग में मैं लुड़क जाऊँ तो तेरा ये हस्बंड, तेरे को 100% धोगा देकर, तेरा करोणों का प्रापर्टी लेकर, अपने उस फटीचर भाई के पास जरूर भाग जाएगा और उसके बाद, तेरा हालत ऐसा हो जाएगा जैसा धोबी का कुता, ना घड़का, ना घड़का अड़े, बाबा मेरे को क्या देखता है, घड़के घड़ वापस लटने के पहले उस मकान का चावी मेरे हात में देदे, मैं आज रात को ही उस साले मकान का सौधा कर डालता हूँ अगर ये बाथे, रेनी, तो मैं अभी आपको वह चावी दिये देती हूँ वा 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 शाबाज, बेबी, शाबाज कि आपकी ये बेटी मेरे नाम पर है अरे ये तुम कैसा उल्टा बात करता है साही उल्टी नहीं सीधी बात कर रहा हूं मिस्टर टिकमदासमीर चंदानी मैं इस वरत का शोहर नहीं जरखरीन गुलाम था रगेल था जीट से इसका यादी डॉर्ट शाउट हाँ तो मिस्टर टिकमदासमीर चंदानी सारी जिन्देगी तुमने अपनी बेटी को ये तो सिखलाया के पती देवता नहीं होता लेकिन आप मैं भी इसे ये जरूर सिखलाऊंगा के पती गुलाम भी नहीं होता आप? आप यहाँ? सिर्फ तुम मुझे इतना बता दो कि तुमने अपने देवता समान भाई को घर से बेघर क्यों किया? उस नेक इंसान पर इतना बड़ा अत्याचार क्यों किया? बोलो रवी बोलो, छवाब दो अरे रवी, जिस करम योगी ने तुम्हारे उपर अपने सुखों को कुर्बान कर दिया जिसने तुम्हारे सपने साकार करने के लिए अपनी जवानी नियुचावर कर दी जिसने तुम्हारी मुस्कराहट उपर अपनी तमन्नाओं को जीते जीताफन कर दिया जिसने अपना खून पिलाकर तुम्हारी परवर इश्की और अपनी सारी जिन्दगी तुम्हारे नाम लगी ऐसे त्यागी इंसान के साथ विश्वासगात क्यों किया क्यों गदानी की अपने रहनुमा के साथ बोलो रवी बोलो शटक यूँ पास्सू रुपए वाली मास्टर नहीं मेरे हजबन को लेक्शर देने वाली कौन होती है तू बोल क्या आवकात है तेरी आवकात आवकात क्या है आवकात हमसे पूछो आशा भावी की आवकात पूछने से पहले निशा तुम्हें जरा अपने गिरेबान में ज़ाकर देखने ना चाहिए था कि तुम्हारी और तुम्हारी इस काईया बाप की आवकात क्या है एक फरिष्टे के लिए अपनी जिंदीगी को खाक में मिला देने वाली हमारी या आशा भावी हिंदुस्तानी औरत की जीती जाकती नूरती है मिस्टर विजे आँखे मत दिखाओ तुम इस महान देवी के चर्णों की धूल भी नहीं हो भावी जोती मुझे मेरे ही घर में बेवज़त करने की कोशिश मत करो समझी बेज़ती तो उसकी होती है निशा जिसकी कोई इज़त हो और तुम तो ऐसी आउरत हो जिसने एक भोले बाले इंसान को गुम्रा करके उसे उसकी बहन की शादी में भी जाने नहीं दिया बिल्लू बया जैसे देवता इंसान को घर से निकाल कर उनकी सारी कुर्बानियों पर पानी फेर दिया तुमने अपनी मकारी से एक खसते खिलते घर को विरान कर दिया सिर्फ इसलिए कि तुम्हें इंसानों से नहीं पैसों से प्यार है ठीक है लो एचेक बुक और भर लो इसमें मन चाहिरा कम और बढ़ले में हमें उस घर की चावी चाहिए अभी और इसी वक्त मिस्टर विजे ये हमारा बंगला है और हमारे ही घर में हमें भीग देने की कोशिश मत करो शराफत का तकाजा यही है कि तुम इसी वक्त यहां से निकल जाओ चले जाओ यहां बत्ता मी जवरात ते लिए हुआ रवी, रवी, क्या किया तुमने? मैंने जी किया, अब मैं एक पाद भी यहांनी रह सकता और नहीं अपने बेटे को सिक्का लिखाय में रहने तुमगा रवी, ऐसा मत कहो ज़रूर कहूँगा मैं अपनी अउलाद के खुल में नफरत काहसा सहर नहीं भला चाहता जिसे यह मासूम बढ़ा होकर अपनी मेरवान के उन वाओं को काड़ डाले जिनकी उंग्या पकड़ कर यह दुनिया में चलना सिखेगा नहीं, नहीं, रवी, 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 क्या हो गया तुम्हें? नहीं, आज मुझे पने पाभूगा प्रैस्ट करने तो प्लीज ओ रवी, अरे बंद करो अपना यह नाटक और होश में आओ नाटक बंद करके तुम होश में आओ, मिस्टर तिगडमदास आज पहली बार तुने मर्दो वाली बात किये, आज मैं फक्र के साथ कैसकता हूं साले, के तु मेरा साला है अरे साला वाला छोड़ो, दिमाग तुम्हारा ठिकाने पड़ा क्या है, तुम भी होश में आकर बात करो डाड़ी, होश में तो आप आईए डाड़ी, और खबरदार, हम पती-पत्मी के बीच में बोलने का आपको कोई अधिकार नहीं पाप, पाप जिम्मेदार है मेरी इस हालत के लिए, आप के उल्टी सीथी बाते सुनकर, मैंने अपने घर के रिस्ती में आग लगा ली अब और कुछ मत कहिए, चुप हो जाएए रवी, मुझे माफ कर दो रवी, और बेटा मुझे दे दो बेता दे दू, तुझे माफ कर दू, तेरी जैसी औरत को माफ कर दू, मगर क्यो, क्या तुन्हे मेरी बेन बिरनोई को माफ किया था, क्या तुन्हे मेरी माफ किया था, क्या तुन्हे मेरी बेगुला भाई को माफ किया था, जो मैं तुझे माफ कर दू, तेरी जैसी औरत को रवी पांदल हो गया है उसने अपनी गल्टी का ऐसास कर लिया है और वो तुस्से तू माफ नहीं करेगा तो गल्टी तेरी होगी देख क्या हो रहा है यह मेरा बुल्ट से चीन रहा है एक मां को उसकी संतान से अलग मत कर वेड़े हैं आज ही साड़ी दुनिया धारी छोड़ के डाइरेक्ट थाड़ी द्वार चला जाता हूँ लेकिन क्यों क्या हुआ मैं बताती हूं मा रवी भही और भावी ने बिलु भही ऐसे घर की चाबी लेकर उन अपने घर से निकाल दिया क्या मा ये सच है रवी बहु मा जी आप फिकर मत कीजिएगा बिलु भया जहां भी होंगे मैं उन्हें धूंड लाओंगा आप फिकर मत कीजिएगा चल रवी चल चल मुझे ये भगवान मेरा बिलु कहा होगा प्रश से जाएगा जाँ भी लेकर मत कीजिएबाया लेकर मेरा जाँ बहु लेकर वगवार बाक्ता सक्का बद्गाल उन्हें जाएगाँ कि आपक्ला के पिर उद्गेंगें है ए है यहां ऐप अहने है ऑप्ला की दो जो बहुत बढ़िया, जर्म दिन मुबार्टों, बहुत धन्यवाद, है ना संजोग की बात भईये, आज आपका पचासवा जर्म दिन है, और आज जी के दिन ब्राउन शुगर के धंदे में पचासला का लाव हुआ है, अच्छा, बहुत खुशी की बात है, मगर लोगों के साम का जल्द तो मुझ को लगाई लें, तेरी मौत का दिन तुझे बहुत बहुत मुबार्टों, ठंठन, ठरो, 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 कुरोध पाप का जड़ है, सांती, परम सांती, कौन हो मुरे लाल, मैं तरह काल हुँ ठंठन, यहां आने से पहले मैंने फोन पे तुझे आखरी बार अच्छतावनी भी दी थी, आच्छा, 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 तो यह वही माई का लाल है, जो रोज-रोज हमको फोन पे बार निंग देता था, तुम्हे हो गो है, हाँ ठंठन, मैं वही हूँ, तो तोरे जैसे शुरमा ही यहां, जिन्दा तो बहुत आए, मगर ल हुआ हाँ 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 हाष! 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 अबचके कवा जो अचाँड़ागा तंचं? इतना करीब पाके तुझे छोड़ दू तूने मेरे बापु को छोड़ा था ठंठंती वारी जो मैं तुझे छोड़ दू एरे तोरा बापु कौन धा भाई शंकरलाल जिनको तुने भरे चौराहे पर बेरहमी के साथ माट डाला था वह धर्दनाग मंजर में आज तक नहीं भूलाओ ठंठंठंप बन करिये द्रामा रिक्षा वाले आरे आवा बिटवा धैक को छोड़ दे वरना तेरी इस खोब्सूरत बैन की खोपड़ी का कीमा बना परमात्माजी सोगन बहुत अच्छे समय पर आया हो बिटवा नहीं तो इस साला हमको निश्चिंत रूप से सुर्खवासी करने वाला था डॉंट वरी डाग हम अभी साले का किरिया करम किये देते हैं यहाँ अभी इसी वक्त को कम दो डाग हम कित्ती गोली इसके सीने में उतार अरे ठैरो बेटा ठैरो प्रेम पूर्वा गुस्सा ठूख दो ऐसे जरा बहन भाई का मिलन धोई जाए दियो हाँ ठीक है जाल शाहिं की मादा शाहिं की तू यह कैसे आ गई भाईया यह लोगा नील कुसर मौल में गायल करके मुझे यह सा पर उसी उडाला है तुस्से तो एक पुराना हिसाब बिच चुकाना है तूने मेरा यह हाथ तोड़ा था ना आज यह हाथ तेरी इस पहन की जट लूटेगा मालेलाथ हम तो बहुत कमीन हैं चूते खाकर भी आज तेरी बहन की जट जरूर लूटेंगे लूटे हम बताते मुंसा बारता था था है जब किन अगर तुट पिंकी को हाथ भी लगा पानिया आजय ख Precis बीद बीद नेख रहालों झाल प्राइब जातारी कर दिए उन्ट लेखका लेखका ते रहालों छिए रहालों प्राइब St. हुआ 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 है हुआ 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 है और शुआ हुआ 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 हुआclear कि भाग कहा रहा है चांडाल जब तुने मेरे बापु को उनका जनम दिन नहीं मनाने दिया था तो मैं तुझे तेरा जनम दिन कैसे मनाने दूगा आज तु अपना जनम दिन नहीं अपना मन दिन मनाएगा देख ठन्ठन ये वही चाकू है जिससे तुने अठारा साल पहले मेरे बापु की हद्या की थी और इसे तु मौका ये वारदार पे छोड़के भाग गया था यही तेरी जिन्दगी की सबसे पहली और आखरी भूर की पहला की अजिए आखरी ग्ला की जिन्दगी अखरी भूरो की सबस्ते बादार आखरी की अजिए बिल्लु बेटे, बेटे, देख, तेरा को इंपसार कर रहा है, आप बीचो घर आगने तो इस खुशी के मौके पर एक सा कुटूंबसा परिवार फैमिली फोटोग्राफ कीचने जा रहा हूं मैं, तो एक मिनिट के लिए आप लोग शान बैठेगा शान बैठी न्या आप खोगया रहा हूं मैं हाँ, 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 हाँ.. हाँ, यह ओन वा, हज्या साले ने बीबी कि बाँ